कि आपने ये जो किया है और जो होने दिया है, तो ये आपकी अंतरात्मा पे बोझ बन के रहेगा। इतनी आसानी से नहीं जाएगा अजीत जी।
एक बात जो आपने कही,
निस्वार्थ बड़े बहुत जमाना लगाया इसको काम करने में, सुबह शाम जला हूं तपा हूं, और उसके पेट पे लात मारी है आपने। ये बड़ी बड़ी अंग्रेजी बिजनेस प्लान, फर्जी दो नंबरी बिजनेस दुनिया का, तीन नंबरी बिजनेस, ये ज्ञान ये भाषा मेरे सामने मत लगाइएगा। ये ठीक किया नहीं भाई। मैं भारत माता से मैं अकेले में तो बात कर सकता हूं ना।
क्या पूछोगे?
मैं पूछेंगे ना कि मेरे लिए क्यों नहीं जगह है तुम्हारे आंचल में।
रवीश की पीड़ा निकलकर आ रही है कि जो आवाज़ जनता की थी, युवाओं की थी, बेरोजगारों की थी, दर्शकों की थी, नागरिक की थी, उसको, उस आवाज़ को आपने एक प्लेटफॉर्म दिया, उनकी परेशानियों मुश्किलों को आवाज़ दी, उस आवाज़ को छीन लिया गया या वो प्लेटफॉर्म आपसे छीन लिया गया। आपकी तकलीफ उस इसी शब्द में।
वो तो यही कहेंगे कि हाँ हाँ हम तो कुछ नहीं किए, खुद चला गया। अभी मैंने देखा कि दैनिक जागरण में उनका इंटरव्यू छपा है, फी पावर फीचर, और उसमें वो एडिटोरियल फ्रीडम की बात कर रहे हैं। तो ये सारे इश्यूज आते ना, ये उठेंगे क्या? उठे तो अच्छी बात है, फिर उठेंगे तो फिर एनडीटीवी खरीदने की क्या जरूरत थी?
तो रवीश ये बताओ, अ, अभी adani ने एक्वायर किया, जिस दिन आपने इस्तीफा दिया शायद उसी दिन प्रणय राय और राधिका रॉय ने इस्तीफा दिया, शायद बोर्ड से एक दिन पहले दिया, तो आपने इस्तीफा दिया।
एक दिन पहले कोई खबर है तो
आपको अभी कहा तो गया नहीं था adani की तरफ से, ये उनके लोग कह सकते हैं कि हमने कहाँ कहा था कि रवीश
भाई वो कौन थे कौन है ये तो हम जानते हैं ना,
हम्म,
वो कौन है ये तो हम जानते हैं या हम नहीं जानते हैं? जनमत को इलेक्शन स्ट्रेटेजिस्ट बुला के पैसा झोंक के हवा को इधर से उधर कर देंगे। कोई चुनाव होगा तो आफ्ताब आ जाएगा, कोई चुनाव आएगा तो हिजाब पर मुद्दा आ जाएगा। तो वो सफलता तो मिल रही है उसमें। हर समय आप पब्लिक के, के स्वाभिमान को ना आप उसको जूता मत मारिए। अब आपको जेल में डालना है डाल दीजिए, आप मुझे जिंदा नहीं देखना चाहते आपकी मर्जी है, हमने अपनी बात कह दी है। अगर आप मुझे नुकसान पहुंचाकर इस लोकतंत्र पर और भारत माता पर अगर आप कोई गिल्ट डालना चाहते हो, अपराध बोध डालना चाहते हो तो आपकी मर्जी। वॉशिंगटन पोस्ट पर जो खबर आई है adani के बारे में, उसको कितने बड़े-बड़े एंकर ट्वीट कर रहे हैं, कर सकते हैं वो कि जो लोग मुझे मार देने की कामना करते हैं, जो लोग मुझे गाली देने की बात करते हैं, मैं उनकी नौकरियों के लिए आवाज उठा रहा था और मेरा गला छिल रहा था। अब हम पूर्व पत्रकार हैं।
नहीं नहीं, पूर्व पत्रकार नहीं हो आप, डिजिटल पत्रकार हो।
अब अब क्या करेंगे उनसे?
नहीं, इंटरव्यू करना चाहते हो आप पीएम का?
अब तो उन्होंने छुटकारा ही पा लिया मुझसे। भाई देखिए, अगर मैं रहता 2024 तक तो जो 8 साल में प्राइम टाइम के जरिए मैंने उनके सरकार के तमाम तरह की गलतियों को डॉक्यूमेंट किया था ना, ये साल आने वाला उनको फिर से दोहराने का साल था।
तो अब आपको रवीश मलाल है कि मतलब इस डेढ़ साल में 24 के पहले जो हम मजबूती से अपनी बात करते,
नहीं, अब जो चला गया तो अब क्या ही करें हम उसको।
एनडीटीवी में रवीश अगर देखें आपको आज़ादी बहुत मिली, एकदम जिसको कहते हैं ना अ, असीम आज़ादी, लिमिटलेस, लिमिटलेस।
बहुत मिली तो वो तो सबको मिली वहां, वो सिर्फ मुझे नहीं मिली, सिर्फ मेरे लिए तो एनडीटीवी नहीं बना।
हाँ, ट्रोल कुछ कम हुए क्या?
कुछ तो कम हुए हैं, हाँ कुछ कम हुए हैं।
किस बात का डर लगता है आपको?
एक जगह तो हम घिर ही गए थे, पता नहीं वहां से वापस लौट पाते कि नहीं लौट पाते, लेकिन निकल आए खैर किसी तरीके से।
आइए रवीश, स्वागत है आपका।
Thank you, thank you.
मेरे ख्याल से आप में से जितने लोग होंगे उसमें कोई ऐसा नहीं होगा जो रवीश को जानता पहचानता नहीं होगा, इसलिए किसी लंबे चौड़े परिचय की ज़रूरत नहीं है। और ये सुबह कुछ खास है रवीश। अब तक जो सुबह होती थी उस सुबह की शुरुआत एनडीटीवी के प्राइम टाइम के लिए कुछ सोचते, कुछ रचते, कुछ लिखते, कुछ भूमिका तय करते होती होगी। ये सुबह कुछ खास है।
हाँ हाँ, बिल्कुल अलग है। हाँ, मैं इन दिनों अपने दर्शकों को बहुत मिस कर रहा हूँ। सुबह उठता हूँ तो लगता है कि वो कहाँ चले गए हैं, हैं नहीं, पता नहीं वो मेरे बिना क्या कर रहे होंगे और उनके बिना मैं क्या कर रहा हूँ। क्योंकि अक्सर मैं सुबह जब उठता था तो मेरी एक ही दिनचर्या थी कि कभी पूरी नींद तो आई नहीं, तो उठा और लैपटॉप उठाया और लिखना शुरू कर देता था। उस पूरे प्रोसेस में लगता था कि कोई एक दर्शक इस लाइन पे बैठा हुआ है, कोई एक दर्शक इस लाइन पे बैठा हुआ है, और शाम तक जाते जाते लगता था कि सारे एक ही कमरे में आ गए हैं जो सुबह से मेरे साथ थे और उनसे बातचीत हो रही है। पर अब वो सिलसिला टूट गया, वो माध्यम तो है नहीं है। और जो रोज़ रात को करने का एक जो अभ्यास होता था वो भी अब ख़त्म हो चुका है। तो एकदम से समझिए कि आपने कूदा तो था जहाज़ से और पैराशूट से आप बंधे थे, लेकिन बीच सफ़र में किसी ने, किसी बड़े गोदी सेठ ने वो पैराशूट काट दिया।
हम्म, हम्म,
तो अब मैं आसमान में ही हूँ, ज़मीन पर अभी नहीं गिरा हूँ, गिर भी सकता हूँ, कुछ पता नहीं है, इतनी बड़ी बड़ी ताकतें हैं और हवा में तैर रहा हूँ। तो एक तरह से ऐसा लगता है, कभी उदास हो जाते हैं, आ, कभी आंसू भी छलक जाते हैं कि अभी मेरे पास कोई काम नहीं है और कभी मैं गहरी नींद में सो भी जाता हूँ। तो बहुत अलग तरह का एहसास है।
अलग तरह का अनुभव है। और
ऐसी आदत नहीं थी मेरी कि बिना काम के दिन कैसे गुजारे, ये सीख रहा हूँ अभी इन दिनों।
और इसीलिए मैंने रवीश को आज बुलाया और इनसे आग्रह किया, जहां मैं रहता हूं कुछ ही दूर रवीश रहते हैं, तो आज आग्रह किया कि एक सुबह रवीश के साथ कुछ देर बातचीत की जाए, उस रवीश के साथ जिस रवीश ने 27 साल तक एनडीटीवी में काम किया और दो दशक से ज्यादा वक्त तक रवीश की रिपोर्ट से लेकर प्राइम टाइम तक देश के दर्शकों से मुखातिब रहे। दर्शकों का बेशुमार प्यार भी मिला और बहुत ज्यादा गालियां भी मिली। हालांकि मैं कहूंगा जितनी गालियां मिली, मैं अगर देखूं तो उससे ज्यादा तालियां मिली। लेकिन हा?
बहुत ज़रूर, हाँ।
है तो अभी रवीश ने अपना एक यूट्यूब चैनल शुरू किया है, क्योंकि एनडीटीवी से वो रिश्ता जो 27 साल पुराना था, वो रिश्ता डेड एंड पर आया, प्राइम टाइम डेड एंड पर आया। तो ये जो डेड एंड पर प्राइम टाइम आया, यहां से एक आज़ादी की शुरुआत भी होती है, नौकरी का एक खांचा, एक बंधन भी होता है।
हम्म।
उस आज़ादी को कैसे देखते हो रवीश?
उस आज़ादी को अजीत जी हम पहले से कोरोना के बाद से आ, ऐसा लग रहा था कि मैं इस अभ्यास की तैयारी में हूँ, कर रहा हूँ, और एहसास हो गया था कि चीज़ें कुछ बदल रही हैं। और पहले मुझे लगता था कि हमारे जैसे लोग, हमारे आपके जैसे लोग इक्का दुक्का बोलते रहेंगे, इतना महान देश है, अभी भी है, वो बर्दाश्त कर लेगा, उसके लोकतंत्र में इतनी ताकतें हैं, उसके उद्योगपतियों में इतनी ताकतें हैं, उनकी ज़मीर में अभी भी इतनी एक कुर्सी मेरे लिए बची होगी। लेकिन मुझे ये बात समझ में आ गई थी कि कहीं से कुछ है जो नहीं चाहने वाली शक्तियाँ बहुत सक्रिय हो गई हैं। तो मैंने ख़ुद को सबसे पहले दफ्तर से दूर कर लिया, तो मैं जाता नहीं था ऑफिस, और बिल्कुल अपने सोसाइटी के दायरे में तीन साल में अगर दोस्तों से मिला हूँ तो मिला हूँ, कहीं आना जाना सब बंद करके मैं अकेला हो गया और पूरा फोकस प्रोग्राम पे लगाने लगा, और उसी दौरान मैं अपने आप को डिटैच भी करने लगा था। तो एक अभ्यास तो कर ही लिया था, लेकिन तब भी जब वो दिन आता है तो वो दिन आता है, और ये छुपाने वाली बात नहीं है, ये मैं कहूँ कि नहीं मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, नहीं मुझे झटका लगा था। <laughs> जब पहली बार ख़बर आई तो मैं रिकॉर्डिंग ही कर रहा था, तब तक बहुत फ़ोन बज रहा था। अचानक फ़ोन देखा तो लिखा कि वो adani का कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस आया है, तो मैं कुर्सी पे बैठ गया कि ये क्या चीज़ है। जानता था कि ये सारी चीज़ें, नाम नहीं मालूम था किसी का, लेकिन पता था कि ये चीज़ें बिसात बिछाई जा रही हैं। लेकिन तो बैठ गया मैं। तो हमारे कैमरा पर्सन ने, उनको लगा कि कोविड के बाद से मैं बहुत कोलैप्स होने लगा था, काफ़ी बीमार पड़ता था रिकॉर्डिंग करने के बाद, सांसें फूल जाती थी।
हम्म। हम्म।
तो उनको लगा कि कोई नॉर्मल है, तो फिर उसने कहा कि कैमरा पर्सन ने कि आप नहीं है तो हम शूट कैंसिल कर देते हैं, मैं बोल देता हूँ कि नहीं नहीं शूट तो करेंगे। मैंने हुआ क्या है, मैंने आपकी तबीयत ठीक है, मैंने तबीयत ठीक है, चलो करते हैं रिकॉर्ड।
तो रिकॉर्ड किया तो तो झटका लगता है, ऐसी बात नहीं है कि नहीं झटका लगता है कि
लेकिन रवीश, हाँ सॉरी, पहले आप कंप्लीट करो।
कि और बात चुभती है कि आपके बटुए में जितना भी पैसा हो तो धरती खरीद लोगे क्या?
हम्म।
और धरती खरीद लोगे तो क्या उस धरती पे नहीं रहोगे?
तो आपने एक गोदी सेठ के नाम सख्त संदेश भी दिया अपने दूसरे वीडियो में एनडीटीवी से रवानगी के बाद। तो सेठ की अभी कायदे से एनडीटीवी में एंट्री कहें या शिकंजा अभी कसा नहीं है, लेकिन उससे पहले रवीश ने एनडीटीवी से विदाई ले ली।
ये ये सब प्रक्रियाएँ हैं अजीत जी, आप खुद ही समझते हैं कि छुरी एक बार में नहीं चलाई जाती।
तो कुछ
बड़े लोग बहुत नफासत से सेब को छिल छिल कर खाते हैं, तो अभी वो सेब को छिल कर खा रहे हैं, हिमाचल के सेब को। तो <laughs> तो आ, ये प्रक्रिया मैं जानता हूँ कि तीन चार महीने से ये सब चीज़ मैं देख रहा था कि आ, कि हो क्या रहा है, होने क्या वाला है, और वो खुद क्या है हम तो जानते हैं ना, तो सारे चीज़ें पढ़ते हैं उनके बारे में, देखते हैं।
adani जी सेब का कारोबार भी करते हैं।
तो ऐसा तो नहीं है कि वो एक कोई सामान्य बिजनेसमैन है। वो ज़्यादातर उनका बिजनेस अगर आप देखें तो वो सरकार से संबंधित है, उसके शह पे संबंधित है, है ना। तो और यही छप रहा है, यही पढ़ रहे हैं हम लोग सारा कुछ। और उसमें अगर आप एयरपोर्ट में जाएं, वहाँ जाएं, पोर्ट में जाएं, सब चीज़ आप ही इंफ्रास्ट्रक्चर में आप ही आप हैं लगता है, और दूसरे को तो क्लिप भी लगाने नहीं आता है, नट बोल्ट भी लगाना नहीं आता, सारा बिजनेस आप ही को आता है। आता होगा, मतलब वो मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन तो उनको क्या सरकार से आप अलग देख सकते थे, वो जो भी एम्पायर है।
तो ये लोग, ये लोग लेकिन कहते हैं कि भाई ठीक है, एक गोदी सेठ जिनको आप कह रहे हैं सेब के,
तो वो एक प्रक्रिया है, उन्हीं को नहीं कह रहा हूं मैं, कई लोगों को भी कह रहा हूं।
नहीं मैं दूसरी चीज कह रहा हूँ, जो बहुत सारे लोग आपके उस इस्तीफे के बाद लिख बोल रहे होंगे, जिसमें बहुत सारे लोग आपके आलोचक होंगे, जैसा मैंने कहा आपको जितने चाहने वाले हैं उतने आलोचना करने वाले हैं।
हाँ। हम्म। हाँ,
तो उसमें बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि भाई एक सेठ तो पहले भी था जिसका छब्बीस फीसदी था, अंबानी सेठ, अब adani सेठ आ गया।
<clears throat> अंतर है दोनों में, दोनों में अंतर है, बहुत चीज़ें बदल रही हैं। ये जो एक्विजिशन है और उनके होने के बाद एक्विजिशन तो नहीं था ना, जो टेक ओवर है, वो जो पूरी प्रक्रिया है, कौन कर रहा है, वो लोग अगर मुझसे उन्हें चिढ़ है तो वो कोई बात नहीं, लेकिन अगर वो हर टेक ओवर को सिंपल टेक ओवर समझते हैं तो मैं क्या कर सकता हूँ। फिर या तो मेरी बिजनेस की कम समझ है या फिर उनकी ज़्यादा समझ है, यही बात हो सकती है। हर take over normal take over नहीं होता है। पूंजीवाद में हर पूंजी प्रतिस्पर्धा की पूंजी नहीं होती है, कंपटीशन की पूंजी पूंजी नहीं होती है, वेल अर्न पूंजी नहीं होती है। कुछ पूंजियां उस पूंजीवाद के बहुत विशुद्ध परिभाषा से बाहर की भी चीजें होती हैं।
हम्म
हम सब जानते हैं, समझते हैं कि इन्हें हम कभी हटा नहीं सकते, लेकिन चलते रहते हैं। लेकिन कई बार लगता है कि बात अगर गर्दन से ऊपर आए तो फैसला लेना पड़ता है,
हम्म लेकिन एक बात आपने कही कि हर take over normal take over नहीं होता है, तो आप किसी बड़े खतरे की तरफ इशारा कर रहे हैं पत्रकारिता और एनडीटीवी के संदर्भ में, क्योंकि ये बार बार लोग कहते हैं कि इतने चैनल्स में एक एनडीटीवी तो था, वही तो एक बचा था, अब वो भी गोदी सेठ की गोद में चला गया, और वो गोदी मीडिया जो आपने नाम आप ही ने दिया गोदी मीडिया।
नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि जो <clears throat> गोदी मीडिया के ओनर हैं एग्जिस्टिंग, वो गोदी सेठ नहीं है, वो भी हैं, है ना, वो सब हैं वहां पर।
हम्म।
इसलिए एक आदमी के लिए नहीं कहा, अगर एक आदमी का के लिए कहना होता तो मैं नाम लेकर ही बोल देता फिर इसमें। लेकिन गोदी सेठ एक अवधारणा है, जैसे गोदी मीडिया एक अवधारणा है, और इन काली मर्सिडीज महंगी खूबसूरत गाड़ियों पर घूमने वाले लोगों को मैं चाहता हूं कि भारत की जनता लोकतंत्र के हत्यारे के रूप में पहचाने।
हम्म।
मैं दुनिया में रहूं ना रहूं ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मैं अपनी ज़िंदगी में अपनी क्षमता, अपनी बुद्धि, अपनी हताशा, अपनी निराशा, अपनी उम्मीदें, अपनी महत्वाकांक्षा या बहुत हौसला या बहुत अति उत्साह में ये बात मैं दर्ज कराकर इस दुनिया से जाना चाहता हूं कि बहुत सारे सफल लोग महंगी महंगी गाड़ियों में जो चमचमाते हुए आते हैं, भारत के लोकतंत्र की गर्दन पर सेब की तरह मीठी मीठी छुरी चला रहे हैं।
हम्म।
जनता का अगर देखना चाहे तो देख ले, ना देखना चाहे तो ना देखे। मेरा काम है समय पर बोल देना, सो मैंने बोल दिया, क्योंकि एक अच्छा बुरा सब है, बहुत तरह की आलोचनाएं एनडीटीवी की भी होती हैं, है ना, वो लोग करेंगे, एनडीटीवी के लोग उसका जवाब देंगे। लेकिन एक बेंचमार्क था, थोड़ी बात चुभ रही थी ना कि कि भाई इनके जैसा नहीं है, उनके जैसा नहीं है। अब वो बेंचमार्क हट गया है। अब वो कह रहे हैं कि अल जजीरा बनाएंगे, तो आप अल जजीरा बनाएंगे तो आप अल जजीरा को इंटरव्यू दे दीजिए, फिर आप
हम्म।
दे देंगे अल जजीरा के एंकर को इंटरव्यू, तो फिर वो पूछ लेगा ना कि वॉशिंगटन पोस्ट में जो खबर छपी है उसके बारे में आपका क्या कहना है।
हम्म।
भारत की समस्याओं को तो आपने वैसे ही हिंदू मुस्लिम या इस तरह के और दूसरे फालतू विवादों से, फिल्म के गानों में हीरोइन ने क्या कपड़े पहने हैं, किस तरह के मेकअप किए हैं, उसको लेकर आप डिबेट से आप भारत की समस्याओं को आप गायब कर रहे हैं, उसका स्वरूप कैसा होना चाहिए उसकी गंभीरता से भी बहस नहीं कर रहे हैं। तो इस तरह की चीजें आप पहले ही कर रहे थे, अब उस भारत को भी गायब करके आप विदेश दिखाने के नाम पर आप घुमाते रहे। जैसे हम लोग न्यूयॉर्क में टहल रहे हैं, दुकान का फोटो लगा दिया, इसका फोटो लगा दिया, वो आप पॉलिश तरीके से करना चाहते हैं कि हम अंतर्राष्ट्रीय टाइप से कुछ करेंगे। राष्ट्रीय होने का तो पैमाना नहीं इस देश की मीडिया के पास, और ये इनके पास चूंकि पैसा है तो ज्ञान दे रहे हैं कि हम अंतर्राष्ट्रीय टाइप कुछ कर देंगे। तो ऐसा नहीं है कि वहां भी, मैं इस बात से भी अवेयर हूँ, जागरूक हूँ इस बात को लेकर भी कि वहां की भी मीडिया में कोई बहुत स्वर्ण युग नहीं चल रहा है। New York times, Washington post, इन सब के भी अपने अपने अंतर्विरोध हैं। वहां पे बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं कि किन बातों पर आप चुप हैं, किन बातों पर आप बोल रहे हैं। तो ऐसी बात नहीं है। तो कोई ऐसा कोई खास पैमाना नहीं है कि आप भारत की खबरों को गायब कर दीजिए और कहिए कि हम आज, आज लंदन के बारे में दिखाते हैं, लंदन के एक होटल के बारे में दिखाते हैं, विदेश नीति में क्या हो रहा है उसको दिखाते हैं, तो कीजिए, अच्छी बात है।
बहुत कुछ है रवीश के पास कहने के लिए, और बीते दो दशकों में बहुत कुछ रवीश ने अपने दर्शकों को कहा भी है। यूट्यूब पर अगर सिर्फ रवीश कुमार आप सर्च करेंगे तो हजारों वीडियो मिलेंगे, हजारों वीडियो जो रवीश ने कहे उसके वीडियो, और हजारों वो वीडियो जो लोगों ने रवीश पर बनाए, जो, जो, जो नहीं कहे उस पर भी, बहुत दिलचस्प, सही कहा रवीश ने, जो नहीं कहे उस पर भी, और जो अभी ये कह रहे हैं इसके काउंटर में भी हो सकता है कई वीडियो आने वाले पांच दिन में आपको मिलेंगे।
और जो मैंने नहीं कहे उस पर भी।
पर <laughs> रवीश, चूंकि मेरे ख्याल से एनडीटीवी से आपकी विदाई, रवानगी, आजादी, तीनों विकल्प शब्द पर्यायवाची देता हूं। उसके बाद हम लोग पहली बार शायद इस तरह से बात कर रहे हैं।
हाँ।
तो उस वीडियो में जिसमें आपने कहा कि मैंने इस्तीफा दे दिया है, जिसको अब तक आठ मिलियन से ज्यादा लोगों ने देखा है, और आज ही सुबह मैं देख रहा था एक लाख सैंतीस हजार लोगों ने, उससे ज्यादा लोगों ने कमेंट किया। अपने आप में बड़ी बात है। मुझे याद नहीं कि इस देश में यूट्यूब पर कोई ऐसा पत्रकार हो पहले, न भूतो न भविष्यति, जो बीस दिन पंद्रह दिन के अंदर जिसके तीन मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर हो और किसी एक वीडियो में डेढ़ लाख, मतलब डेढ़ लाख हो जाएगा, एक सैंतीस लोगों ने कमेंट किया। उस कमेंट को मैंने पढ़ा है, उस पर हम आगे बात करेंगे कि उसमें क्या है, लोग क्या कह रहे हैं। लेकिन उस वीडियो में एक बात जो रवीश आपने कही कि ये आज की शाम अलग है या ये शाम अलग है, चिड़िया अपने घोंसले में लौटी, घोंसले की तरफ लौटी तो उसका घोंसला कोई ले गया है, लेकिन एक खुला आकाश है, तो घोंसला ले गया, आपने ये कह दिया।
हम्म।
अब खुला आकाश क्या है? वैसे हम आकाश के नीचे ही हैं अभी, और ये पीछे पूरा खुला आकाश है, बट रवीश का वो आकाश क्या है? जैसे पोस्ट ट्रूथ बोलते हैं ना, बहुत चला है, पोस्ट एनडीटीवी।
<laughs> पोस्ट एनडीटीवी क्या है? जब उस दिन तो आ, मैं, आप जानते हैं अजीत जी की, मैं सिर्फ काम ही करता था और मेरी कोई बहुत सामाजिक ज़िंदगी नहीं थी। आप बहुत जगह गए होंगे, पार्टियों में गए होंगे और लोगों से मिलते जुलते होंगे, लेकिन कभी आपने मुझे वहाँ नहीं देखा होगा। ये सब इधर हाल के एक दो साल में मैं ज़रूर करने लगा था, जाने लगा था लोगों से। <clears throat> मैं उस अपने काम को बहुत प्यार करता था और उस काम को मैंने कि लोकप्रिय होना है या कुछ अचीव करना है, इसके लिए कभी नहीं किया। उस काम को कैसे और बेहतर करना है, कैसे लोगों के दिलों में उतार देनी है ये बात, उसके लिए किया। तो बहुत लगाव था मुझे उस काम से और उस दफ्तर से भी मुझे बहुत लगाव था। ऐसा नहीं है कि किसी दफ्तर से आपकी सिर्फ अच्छी यादें जुड़ी रहती हैं, बहुत बुरी यादें भी मेरी हैं वहाँ, बहुत बुरी यादें हैं, बहुत अच्छी यादें भी हैं। लेकिन इन सब के बाद चूंकि मैं वहाँ काम करता था तो मुझे उस छोटे से कमरे में, बहुत छोटा कमरा है, मतलब दो लोग तीन लोग खड़े नहीं हो सकते, इतना छोटा कमरा है। तो आ, दो लोग बैठते थे हम लोग और बहुत छोटा कमरा है उसमें, तो अब एक क्या ही बोले मतलब। तो लेकिन हम एक खिड़की थी, पीपल का पेड़ था, देखता रहता था, टाइप करता रहता था, काम करता रहता था। बहुत लगाव था जी जी मेरा उस। और मैं कभी दफ्तर में बायोमेट्रिक्स पे साइन नहीं करता था। कहता था ये इंसल्ट होगा मेरे जैसे लोगों के लिए कि मैं रोज़ काम करूं, सुबह से लेके शाम तक काम करूं और बायोमेट्रिक्स पे मैं उंगली भी लगाऊं। तो खैर मुझे किसी ने किसी ने नहीं कहा कि आप क्यों नहीं लगा।
ये आज़ादी मिली हुई भी थी।
आज नहीं, जब वो सिस्टम कई साल पहले लगा था तब भी किसी ने आके नहीं कहा, क्योंकि आ, ऐसा माना जाता है कि 2014 के बाद लोग मुझे जानते हैं, पर ऐसी बात नहीं है।
हम्म।
आ, मुझे लगता है कि इससे कहीं ज़्यादा 2014 से पहले आ, लोगों का प्यार मिलता था। और आ,
एक ही फर्क आया, 2014 के पहले प्यार की तादाद अनुपात बहुत ज्यादा था, जो अनुपात थोड़ा 2014 के बाद बदला है।
हाँ, पहले इस तरह से, हाँ हाँ, पर मेरा अपना मानना है कि 2014 से पहले बहुत ज्यादा अटेंशन था लोगों का मेरे ऊपर। बस जो लोग नोट करने वाले होते हैं वो अंग्रेजी के अहंकार में थे, तो वो नोट नहीं कर पा रहे थे कि कौन है। लेकिन मैं जानता था कि मैं तब भी किसी शहर में जाता था तो अपने कैमरा पर्सन से जरूर कहता था कि किसी को पता ना चले कि हम इस होटल में रुके हैं। संभालना बहुत मुश्किल हो जाता था जी जी लोगों को तब भी, मतलब कमरे में दिन रात लोग आ रहे हैं, खाना लेकर आ रहे हैं, कोई कपड़े लेकर आ जाता था, कोई चादर लेकर, कुछ भी लेकर आ जाते थे। तो, तो बहुत लगाव था और उसको छोड़कर आ, उस दिन जब छूटा तो आ, बहुत बुरा तो लगा ही। और हाँ, अगस्त के बाद मैं एक दिन दफ्तर गया था।
भावुक भी हुए आप।
हाँ, वो शुक्रवार का दिन था, छुट्टी लेकर दफ्तर गया था। वैसे बहुत कम लोग छुट्टी लेकर दफ्तर जाते हैं। <laughs> तो उस दिन मैं, मुझे लगा कि ये आ, मेरा जो घर है जहाँ मेरी आत्मा रहती है, अब यहाँ से उसके जाने का वक्त है। तो प्राण जो है वो शरीर छोड़ रहा है। तो उस दिन मैं जितने भी लोग दफ्तर में थे, आ, कैसेट लाइब्रेरी में मैं गया, पीसीआर में गया, एडिट बे में गया, अपने उस कमरे में दो तीन मिनट के लिए रहा, खूब अच्छे से घूमा वहाँ पे, महसूस किया और अपने आप को समेट के वहाँ से बाहर आ गया। जब बाहर आया तो मैं उस दिन हमेशा हमेशा के लिए उस जगह से बाहर हो गया था। और गाड़ी में थे अकेले तो रोते रोते आए कि वो छूट गया। तब तक मैंने इस किसी को कहा नहीं था कि मैं इस्तीफ़ा दूंगा या क्या करूंगा, पर उस दिन मैंने एनडीटीवी को खूब अच्छे से उस घर को देख लिया था और फिर वो छूट गया। फिर उससे मैं घर आया और लगा कि अब जो आसमान की बात है वो हम बैठ के बात करेंगे, क्योंकि
चलिए रवीश साहब, हाँ बैठ के बात करेंगे। वही मैं चाह रहा था कि फॉर्मेट तो हमारा था बैठ के बात करने का, लेकिन आए अच्छा लगा और हम लोग बैठते हैं और कुछ लंबी बात जिसमें उस आसमान की बात जो आसमान यहाँ से रवीश के लिए खुला आसमान है। वैसे मैं बताऊं, जहाँ मैं हूँ इस आसमान के दूसरे हिस्से पर, आसमान का कोई छोर नहीं होता, लेकिन कुछ ही दूर पर रवीश रहते हैं। हालांकि सुरक्षा के लिहाज से इनका घर बताना नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी तो अब हम रवीश से बात करते हैं बहुत सारे उन पहलुओं पर जिन पहलुओं पर बात करने के लिए रवीश चर्चित भी रहे और इनके भीतर की वो बेचैनी है जो इनके शब्दों की शक्ल में आती है और जो निरंतर दर्शक से संवाद करते रहे।
हाँ।
मैं एक बात मानूंगा रवीश, कई बार हो सकता है हमारी आपकी वैचारिक असहमतियां रही हो या कंटेंट में असहमतियां रही हो, मेरी तो नहीं रही, आपकी हो सकता है रही हो, क्योंकि हम लोग एक विधा में रहे, लेकिन फिर भी दर्शक के से जितना संवाद आपने किया है, मैं नहीं समझता कि इस देश के किसी एंकर ने पहले किया है और कोई आगे कर पाएगा, क्योंकि अब जो लोग हैं संवाद सिर्फ एक आदमी से करते हैं, वो सत्ता के शीर्ष पर बैठे हैं, डोर वहीं बंधी है।
हम्म।
तो अब हम लोग बाकी बातें बैठकर करते हैं।
जी ज़रूर ज़रूर, हाँ।
आइए।
अच्छा, मेरी किताब भी है यहाँ।
हाँ, आपकी किताब भी है, आपकी किताब के बिना बात कैसे होगी।
<laughs>
देश का कोई एक टीवी पत्रकार जिसे सबसे अधिक गालियां मिली हो और सबसे अधिक तालियां भी मिली हो, अगर कोई एक पत्रकार है, बल्कि मैं कहूंगा इकलौता पत्रकार है, तो रवीश कुमार हमारे सामने बैठे हैं। अंग्रेजी में कहें तो मोस्ट हेटेड और मोस्ट लव्ड जर्नलिस्ट। उस एनडीटीवी में रवीश अगर देखें आपको आजादी बहुत मिली, एकदम जिसको कहते हैं ना अ, असीम आजादी, लिमिटलेस, लिमिटलेस।
बहुत मिली। <clears throat> तो वो तो सबको मिली वहाँ, वो सिर्फ मुझे नहीं मिली, सिर्फ मेरे लिए तो एनडीटीवी नहीं बना था।
हाँ नहीं ऑब्वियसली, लेकिन आ,
हाँ, मुझे कोई स्पेशल तरीके से नहीं मिली,
हम्म, नहीं मैं उस पे आ रहा हूं।
पर मैं उसको अर्न जरूर किया, वहां पे ट्रस्ट जरूर अर्न किया। उन्होंने देखा कि ये सिर्फ काम करता है, ये काम के बदले में इस नेता के यहाँ घूमना, उस नेता के यहाँ जाकर अपना वो बताना कि ये मुझे फ़ोन कर रहे हैं, वो मुझे फ़ोन कर रहे हैं। हालांकि तब भी बड़े-बड़े लोग फ़ोन किया करते थे। मैं ये बात कोई विशेष बात मुझे नज़र नहीं आती थी। ठीक है, उसको कोई स्टोरी अच्छी लगी हुई तो कोई मिनिस्टर फ़ोन कर लिया तो कर लिया। तो मैं मुझे लगता था कि मैं जनता का के बीच से आया हूँ तो मुझे उधर ही रहना चाहिए और वो संसद में <laughs> वाले नहीं घूमना चाहिए। तो आ, काम करते चला गया तो स्टेप बाय स्टेप वो चीज़ें लोग फिर पीछे हटते चले गए कि मुश्किल है इसको रोकना, मतलब ये ऐसे ही करता चला जाएगा। और किसी भी दफ्तर में कोई ऐसा आदमी मिल जाए कि वो जो चुपचाप करते चला जा रहा है, तो मैं कहता था मैं मुझसे मैं एक श्रेष्ठ कर्मचारी हूँ <laughs> जो चुपचाप अपना काम कर रहा है। बहुत कम रिसोर्स में रिपोर्टिंग करता था, बहुत कम रिसोर्स में, इसलिए दिल्ली ज़्यादा घुमा ताकि मैं रिपोर्टिंग सीख सकूं, मैं काम पहले कर सकूं और फिर उस पर पैसा ज़्यादा खर्च हो। बहुत सारे लोग समझते थे कि अच्छी स्टोरी का मतलब दिल्ली से बाहर जाना है, तो उसमें बहुत पैसा खर्च होता था। वो अच्छी स्टोरी भी होती थी उनकी, कई बार बहुत अच्छी स्टोरी होती थी। तो मुझे लगा कि पहले यहाँ से जगह बनाते हैं, तो जब तक जगह बनाए तब तक मंदी आ गई और मेरा प्रोग्राम ही वो बहुत तरह से बंद हो गया। फिर मैं प्राइम टाइम का एंकर बन गया।
हाँ, रवीश की रिपोर्ट से प्राइम टाइम का जो सफ़र है, तो जैसे उसमें रवीश आपने जो,
हाँ, मैं प्राइम टाइम का एंकर बन गया। <laughs> तो मैं अपना काम किया, तो एनडीटीवी ने वही आज़ादी दूसरों को भी दी है।
हाँ, उन्होंने अपने ढंग से आज़ादी का इस्तेमाल किया,
हाँ, उनको बताना चाहिए कि उन्होंने कैसे इस्तेमाल किया।
कैसे इस्तेमाल, सही बात।
तो वो अर्न, मैंने उस आज़ादी में ना कहने की भी आज़ादी अपने ले ली कि मैं बहुत ना कहता था, बहुत ना, मतलब मैंने हाँ तो लगता है कि मैं याद करूं कि मैंने किस बात पे हाँ कही होगी तो मुझे तो याद नहीं आता।
तो जैसे उसी में मैं समझना ये चाह रहा हूँ कि जैसे आपने दो शो जो किए जिसको लेकर बहुत चर्चा होती है आज भी, जो एक माइम वाला दो किरदार बैठे और वो किरदार को आप एक को सत्ता का नुमाइंदा नुमाइंदा और दूसरे को ट्रोल, कुछ ऐसा शायद प्रतीकात्मक आपने किया और आपने अपने अंदाज में कहा अच्छा आपसे सवाल भी नहीं पूछे, अच्छा सवाल पूछने पर आप नाराज हो जाते हैं, अच्छा आप ऐसे जवाब देंगे, और वो जो भी वो रशियन भाषा में या पता नहीं किस भाषा में दोनों बात कर रहा है।
हाँ, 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 हाँ,
और दूसरा आपने स्क्रीन काली की, जिसको लेकर ट्रोल आर्मी समय समय पर गाहे बगाहे आपको ट्रोल भी करती है।
हाँ, हम्म,
वैसे शोज करने पर भी कभी भी किसी तरह की कोई एनडीटीवी में कोई सवाल या ऐसा क्यों किया, हम्म,
हम्म। मैंने किसी से पूछा ही नहीं था। मैं कोई भी शो करता हूं, मैंने किसी से बात नहीं, मेरा एक ही एक्सपीरियंस नहीं हुआ। मैं एडिटोरियल मीटिंग में कभी बैठा ही नहीं। अगर आप बहुत शुरू के छोड़ दें तो पिछले दस साल के अगर आप मुझे माने कि मैं हूं तो मुझे इसका एक्सपीरियंस नहीं है।
तो कहीं कोई किसी तरह के,
मैं अपना डिसाइड करता था कि आज सोमवार मैं क्या करूंगा, अपना शो बनाता था। हाँ, उसके रिसोर्स नहीं होते थे, उस आधार पे छोड़ देता था कि ये मैं नहीं कर पाऊंगा और शो करके घर से ऑफिस से निकल जाता था।
तो किसी भी स्टेज में हम्म,
तो और वो आदत थी, उनको लगता था ये कुछ, अगर मैं किसी से, ऐसा नहीं कि मैं किसी को चुप हूँ, मतलब न्यूज़ फ्लोर में चलते हुए किसी से आइडिया शेयर करता था तो वो कहता था कि हाँ ऐसा करना चाहिए, मैं किसी से भी शेयर कर देता था।
तो लगता अच्छा ये करना चाहते हैं कि नहीं तुम्हें कैसा लगता है? ठीक है। हाँ सर कर सकते हैं ऐसा। तो उसी तरह से ब्लैक स्क्रीन किया, बहुत कम लोगों को पता था कि मैं ऐसे चाहता हूँ। तो बट डेफिनेटली आप कह सकते हैं कि इस तरह से हम दूसरे चैनल में नहीं कर पाते, इतना बड़ा फैसला हाँ नहीं कर पाते।
हाँ नहीं कर पाते, नहीं कर पाते, सवाल ही नहीं उठता उस तरह से।
और
नहीं, आपने बहुत सारी चीजें की
एक तो वो उस शो के कॉन्सेप्ट को समझने की सलाहियत ही नहीं है, मतलब बाकी लोगों में, मतलब बाकी चैनल खड़े हो जाने से थोड़ी होता है कि जो मैं कर रहा हूँ, इन सब चीज़ों को समझने वाले उधर ही प्रोडक्शन के लोग हैं, उधर ही एडिटर के लोग हैं कि कि कुछ क्रिएटिव डिमांड कर रहा है तो हाँ क्रिएटिव कर दे रहे हैं, बाकी सब तो वो फॉर्मेट बना हुआ है, उसमें एंकर आता है भर के चला।
नहीं, उसमें दूसरा पहलू भी, एक क्रिएटिव पहलू जो आप जिक्र कर रहे हो, लेकिन दूसरी उस आज़ादी का भी कि क्या इस तरह से किसी को करने कोई संस्थान या संस्थान का सेठ जो आपने जिक्र किया ये करने देगा?
हाँ।
ये भी नहीं करने देगा कि
नहीं करने देगा, नहीं करने। और मुझे उसके बाद भी किसी ने नहीं कहा कि तुमने ऐसा क्यों किया, ऐसी तो कोई बात ही नहीं हुई कि तुमने ऐसा क्यों किया, कोई पूछने भी नहीं आया। सब आगे बोले यार बड़ा शानदार है ये तो, बहुत अच्छा है, इसको रिपीट करना चाहिए। <laughs> तो उसके लिए वो स्लॉट ढूंढने लगे कि कौन सा स्लॉट होना चाहिए जिसमें ये रिपीट किया जा सकता है।
तो शायद दोपहर में रिपीट होता था अगले दो बजे, एक या दो।
हाँ, दोपहर में एक, एक तो फिक्स टाइम होता था, तो उन्हें लगा कि कुछ एक्स्ट्रा भी दिया जाए क्योंकि प्राइम टाइम को रिपीट करना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि वो एक, हाँ नहीं, क्योंकि उसका एड ब्रेक का दूसरा सिस्टम है, क्योंकि वो एक साथ हाँ 40 मिनट 35 मिनट होता था, बाकी फॉर्मेट वैसे नहीं होते थे।
हम्म हम्म हम्म। कई बार डेटेड चीजें भी होती है। हम्म हम्म। वन गो में चालीस मिनट जाता था। तो इससे देखो कि मैं भी बड़ा उसका दर्शक रहा हूँ।
हाँ तो <laughs> थैंक यू.
हम्म
तो इसलिए आ, उसको हर स्लॉट में रिपीट करना एक मुश्किल काम होता था।
हम्म
तो उसमें और डेफिनेटली मैं किसी से भी कहता था तो आ, कोई मना करने नहीं आता था, सबको लगता था कि ये कुछ अलग सोचा है तो पहले इसमें घुस के देखते हैं क्या है, पहले इसको डुएबल बनाते हैं, कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं।
हम्म
तो सबको ही जुट जाता था, जितने भी हम लोग एनडीटीवी इंडिया के लोग थे, तो कोई कुछ ले आया, कोई कुछ ले आया, कोई कुछ ले आया, ये आम वाला शो है या माइम, एक वो अक्षय कुमार का इंटरव्यू वाला जो किया था, हाँ वो माइम वाला, तो माइम शब्द ही मुझे जबान पे नहीं आया।
हम्म। आम वाला? अच्छा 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 अच्छा, आम वाला बोलते मुझे याद आ गया। हाँ हाँ, वो आम चूस के खाते हैं ये काट।
मैं गया किसी से पूछने की यार एक चार्ली चैपलिन का एक ऐड आता था, चार्ली चैपलिन का नहीं, आ, वो शू पॉलिश,
इसका अरे बहुत चर्चित शू पॉलिश था, चेरी ब्लॉसम।
हाँ हाँ चेरी ब्लॉसम का ऐड आता था। तो मैंने कहा उसमें एक आर्टिस्ट होता था, ऐसे ऐसे करता था। तो किसी ने कहा हाँ जी हाँ जी उसको माइम बोलते हैं, हम अपने कॉलेज में किया करते थे, दोस्त को जानते थे। तो मैंने कहा जरा पूछो यार वो ये माइम आर्टिस्ट क्या होते हैं। तो फिर मैं गूगल में उसी ने सर्च करके बताया कि इसको माइम आर्ट बोलते हैं।
तो फिर उनको ढूंढा, फिर कलकत्ता में माइम फेस्टिवल होता है, ये मुझे नहीं पता था। उस वक्त शायद उसके आसपास किसी बड़े आर्टिस्ट से उन्होंने मना कर दिया या मेरी बात समझी नहीं, क्योंकि वो सब चार दिन की बात करते हैं। तो मुझे तो नैनीताल छुट्टी लेके नैनीताल जाएंगे, फिर किताब लिखेंगे, तो ये कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आता था मुझे, तो अभी करना है, अभी आया है तो। तो वो रोहतक से किसी दो लोगों को बुलाया, वो मान गए। तो
तो उससे आपने पहले डिस्कस किया कि तुम को हम
जो डिस्कस किया वो उल्टा, उसमें उनको बोलना नहीं था, मगर वो बोल गए वहां पर जाके।
हाँ कुछ बोल रहे थे।
हाँ, उनको बोलना नहीं था, उनको चेहरे से एक्टिंग करनी थी, पर वो बोल गए।
हाँ तो जो लैंग्वेज बोल रहे थे वो लैंग्वेज तो पता नहीं कहाँ की।
अब वो जिब्रिश लैंग्वेज था उनका, पर उनको बोलना नहीं था, पर उन्होंने अपना, क्योंकि वो कलाकार लोग थे तो उन्होंने अपना किया।
ओके। स्पॉन्टेनियस बोल। हम्म।
अब शो live चल रहा है, उसका कोई सेकंड टेक तो हो नहीं सकता है, तो इसलिए।
हाँ ये मैंने अभी देखा है दोबारा, उस समय भी देखा था।
हाँ हाँ
अभी मैंने इस बातचीत की जब तैयारी की कि रवीश से बात करनी है तो वो वीडियो मैंने दोबारा देखा।
हाँ। तो ये आप आज़ादी कह सकते हैं एनडीटीवी का कि आप उस शो के भीतर कुछ भी कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
एक ही चीज कहा जाता था कि लीगल चीजों से सावधान रहना चाहिए, क्योंकि इस देश में उसका खर्चा इतना ज्यादा है कि फैसला आता नहीं है और आप बर्बाद हो जाते हैं।
हम्म हम्म। सही बात। दस साल तक आप वही मुकदमा लड़े।
आप वही झेलते रह जाइए मुकदमा,
और लीगल तो ऐसा है कि एक खबर पर कोई हज़ार करोड़ का मानहानि भी कर सकता है।
कुछ भी कर सकता है उसमें।
तो रवीश बाकी और कुछ सवाल हैं, लेकिन हर आदमी के बनने में कुछ लोगों की भूमिका होती है। शिक्षक की भी, संस्थान में किसी इंडिविजुअल की और संस्थान की। रवीश रवीश कुमार बनने में पाँच सात आठ लोगों की भूमिका अगर देखते हैं, वो कुछ नाम ले सकते हैं?
हजारों लोगों की है, हजारों लोगों की, तो बहुत मुश्किल है मेरे लिए।
हम्म। तो दस नाम आप अभी मुश्किल है।
हाँ, बहुत मुश्किल है, इसलिए मैं नाम नहीं ले सकता, लेकिन मैं इतना कहता हूँ कि हजारों लोगों की भूमिका।
पाँच नाम? चलिए छोड़ते हैं उसको।
हाँ,
वो हजारों लोगों के साथ लाखों दर्शकों की भी भूमिका है जिन्होंने चाहा सराहा।
बहुत। हाँ, मेरे लिए मैं मैं कह देता था कि मुझे ये वीडियो चाहिए तो वो गाड़ी से जाके वीडियो बना के लाकर दे देते थे मुझे।
हम्म, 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 सही बात है। तो अब रवीश, मैं आपकी उस किताब पे आता हूँ जो रवीश कुमार बोलना ही है, और इस किताब को आप पढ़िएगा, रवीश के भाषण और अलग अलग जगह जो लिखा है उसका। जैसे इस किताब में मैं देखता देख रहा था तो देखा एक जो बात आपने लिखी है, जो आज जो जहां आप हैं वहां पर ये बात लागू होती है। पता नहीं आपको याद है कि नहीं, मैं सुनाता हूं। आपने लिखा है इसमें, मेरी सुबह ट्रोल्स की गालियों से शुरू होती है और रात में सोते जाते समय, सोने जाते समय मेरी नौकरी चले जाने की आशंका घेर लेती है। 2014 के बाद शायद ही कोई दिन ऐसा रहा होगा जब किसी न किसी ने मुझे अपनी नौकरी गंवा देने के खतरे के प्रति आगाह न किया होगा। तो अब तो नौकरी रही
<laughs> हाँ, अब ये रोज रोज का डर खत्म हो गया,
और
पर आगे की चिंताएं तो हैं अजीत जी, ऐसी बात तो नहीं, ट्रोल रह गए।
और ट्रोल रह गए।
<laughs>
ट्रोल कुछ कम हुए क्या?
कुछ तो कम हुए हैं, हाँ कुछ कम हुए हैं। और जब मैं नौकरी सीरीज़ कर रहा था तो उसमें जो लड़के आए थे उन्होंने उन्होंने कहा था कि वो आजीवन bjp के सपोर्टर हैं, पर उन्हें नौकरी नहीं मिल रही है। उन्होंने मुझसे ये कहा था कि वो आपको गाली देते हैं, आपको हम लोग आपको गाली देते हैं, हम लोग आपसे नफ़रत करते हैं। बाहर मुझसे जब लड़कों के साथ मेरी बात हुई तो मैं हंस रहा था। मैंने कहा कि तो फिर मेरे पास क्यों आए हैं? तो उन्होंने कहा चूँकि पत्रकार आप ही हैं और आप ही हमारी नौकरी की आवाज़ उठाएंगे तो इस विश्वास के साथ आए हैं। मैंने कहा और गाली देते समय और मेरे बारे में, तो मैंने कहा हम तो आपकी हम तो आपकी ज़िंदगी ख़त्म करने की कामना करते हैं, मतलब इतने। और वो लड़के बहुत ईमानदारी से मेरे बारे में बात कर रहे थे। तो उन्होंने पूछा आप करेंगे? मैंने कहा नहीं, ये बात नहीं है कि करेंगे या नहीं करेंगे, क्योंकि अब इतना खतरा है, कौन सी खबर गलत हो जाए। आप देखते ही हैं कि सरकार ही पीछे पड़ जाती है, जो गलत बात फैला रहे हैं गोदी मीडिया, उसके बारे में कभी ये सरकार कब कुछ नहीं बोलेगी, लेकिन अगर हम और आप गलती कर दें तो फेक न्यूज़ का वो पूरा पोस्टर बना देंगे ये लोग। मैंने कहा जब मुझे कन्विंस हो जाऊंगा कि आपकी बातों में दम है तो मैं करूंगा, नहीं होगा। और उन्होंने कहा कि फिर हम कोई बाइट भी नहीं देंगे उसमें, क्योंकि हमारा चेहरा आ जाएगा तो हमें नौकरी नहीं मिलेगी। तो आप देखिए कि नौकरी सीरीज़ बहुत मुश्किल शो था, उसमें कोई विजुअल नहीं था, लोगों के अपने एक्सपीरियंस लिखवा के खुद से आवाज़ करना, गला छिल जाता था अजीत जी। एक दिन दो दिन बहुत सारे पुराने दर्शकों ने कहा कि हम देखना बंद कर देंगे, ये क्या है, आज भी यही कर रहे हैं आप, देश में इतना कुछ हुआ है आज भी यही कर रहे हैं, चार हफ्ता हो गया, पांच हफ्ता हो गया। करते करते मैं उसका इम्पैक्ट देखने लगा कि उन लड़कों के पास अपॉइंटमेंट लेटर जाने लगे, वो लोग मिठाइयाँ लेकर आने लगे और ये कहते हुए कि हम bjp के ही सपोर्टर रहेंगे, पर ये मिठाई आपके लिए, मुझे हाथ जोड़ना पड़ता था कि प्लीज़ डायबिटीज़ हो जाएगा, आप मिठाई लेकर ना आए। बाकी दोस्तों से भी कह दें कि वो मिठाई लेकर ना आए, नहीं तो रिसेप्शन पे मिठाइयों के ढेर लग गए थे। मतलब हर दिन कोई दस आदमी एक एक किलो की मिठाई लेकर चला आ रहा है कि मैं मुझे अपॉइंटमेंट लेटर मिल गया है, मेरी माँ से बात कर लीजिए, मेरे पापा से बात कर लीजिए, मेरी बहन से बात कर लीजिए, वो लोग कितने खुश हैं। और मैं बिल्कुल निस्वार्थ उनकी सेवा करता रहा और बहुत ही सुंदर अनुभव हुआ कि जो लोग मुझे मार देने की कामना करते हैं, जो लोग मुझे गाली देने की बात करते हैं, मैं उनकी नौकरियों के लिए आवाज़ उठा रहा था और मेरा गला छिल रहा था। तो मैं इस सज़ा के प्रोसेस से खुद गुजरा उसी दौरान, तो बहुत आत्मबल मिला और मुझे लगा कि हम इससे, इस तूफान से मैं निकल सकता हूँ। तो वहाँ से मुझे,
जैसे आपने नौकरी सीरीज का जिक्र किया, कहीं शायद आपने जिक्र किया है कि एक लाख लोगों को,
उस समय हम लोग काउंट करते थे, इस परीक्षा का नहीं रिजल्ट निकल रहा था, वो निकलना बाद में बंद कर दिया, क्योंकि दफ्तर में भी कुछ लोग कहते थे इसका हम प्रोमो बनाना चाहते हैं, तो मैं इसमें भी बहुत रेजिस्ट करता था कि मत बनाओ प्रोमो, ये क्या है एक्सक्लूसिव, एनडीटीवी इम्पैक्ट, ये सब वो सब, तो इसलिए बहुत पता नहीं चलता है। मेरा काम इसीलिए समुद्र की तरह समाज में ठहरा हुआ है।
इसीलिए आपको दिखा कि डेढ़ लाख लोग, सवा लाख लोग कमेंट करने आ गए, वो तीन मिलियन लोग फॉलो करने के लिए आ गए, वो दिखाई नहीं देता है, क्योंकि मैं ना तो मैं दिखाता हूँ ना वो दिखाते हैं। वो है समाज में कहीं
नहीं दिखाई देता है, जब हम लोग बाहर जाते हैं या आप बाहर जाते हैं वो दिखाई देता है।
जमा है है ना? तो तो कहीं किसी सरकारी दफ्तर के बाहर खड़ा रहता हूँ, कोई लड़का आ जाता है चुपके से, कहता है कि सर मन तो करता है आपके ही तस्वीर वहाँ लगा दूँ, लेकिन ठीक है आपकी वजह से नौकरी मिली। अच्छी बात है ना कि हम हम भी अपना अपना पोटेंशियल जान सके उन्हीं गाली देने वालों की वजह से कि अगर इनकी नौकरी के लिए आवाज़ उठाएं। आज देखिए कि कितना बड़ा मुद्दा है, उस मुद्दे को 2019 में जो प्रधानमंत्री मजाक उड़ा रहे थे, पकौड़ा बेचना भी रोजगार है, वही प्रधानमंत्री आयोजन करवा रहे हैं कि जिसमें वो अपॉइंटमेंट लेटर बांटते हुए दिखें। तो उस चार साल में इसी दौर में ये मेरे काम की बहुत छोटी सी सफलता है कि आज हर पार्टी के मैनिफेस्टो में सरकारी नौकरी कितनी होगी ये देने की बात लिखी होती है और ये एक मुद्दा बन गया है। ये कितना लागू हो रहा है, नहीं हो रहा है, आंदोलन अभी भी चल रहे हैं, लड़कों का संघर्ष अभी चलेगा, क्योंकि वो आसान रास्ता तो होता नहीं।
होता नहीं। और ये सरकार
लेकिन टेलीविज़न इंडस्ट्री को तो वो मैंने वो दरवाज़ा तोड़ के दिखा दिया कि कम से कम कुछ नहीं कर सकते तो ये काम कर लो। <laughs> ये अच्छा काम है।
और ये देखा आंकड़ों में रवीश, पकौड़े की बात तो पीएम ने एक चैनल में ही बात की थी, एक चैनल के एंकर से जो अभी दूसरे चैनल में है, ब्लैक एंड व्हाइट कुछ कर रहे हैं।
हम्म हाँ,
लेकिन आंकड़ों की बात करें तो सरकार ने लगभग आठ साल में सात लाख बाईस हजार नौकरियां दी केंद्र सरकार ने। अब वो कह रहे हैं कि दस लाख देंगे और वो पर्चे छप रहे हैं पीएम का। लेकिन जैसे आप नौकरी सीरीज की बात कर रहे हो, कितने लोग युवा आते थे, उनमें से बहुत सारे लोग आपके आलोचक या गाली देने वाले ट्रोल्स थे। आपने पहले भी शायद इस पर लिखा बहुत बार है।
ज्यादातर वही लोग थे। हाँ, ज्यादातर, हाँ हाँ हाँ।
कई बार आप हताश भी होते थे कि मैं इतनी लड़ाई लड़ रहा हूं, दीवार में सर फोड़ रहा हूं, नौकरी की बात करो, लेकिन ये इनमें कोई बदलाव नहीं हो रहा है। ये लगा आपको कई बार?
बाद में हुआ, बाद में उन्होंने लोग लिखते थे कि उन, मैं, हमने आपको गाली देना बंद कर दिया है। आ, बहुत लोग मुझे ऐसे भी लिखते हैं, रोज़ मुझे बीस पच्चीस चिट्ठियाँ आती हैं जिसमें लोग मुझसे माफ़ी भी मांगते हैं कि हमने आपके बारे में ऐसा ऐसा सोचा था। वो सब डॉक्यूमेंट है, ऐसी बात नहीं है कि ऐसा नहीं था कि एकदम ज़ीरो रिजल्ट वाला था। देखिए, राजनीतिक शक्ति बहुत बड़ी शक्ति होती है और एक नेता की लोकप्रियता के सामने कोई लोकप्रिय नहीं होता है। उसी को सुनने के लिए लोग पाँच पाँच घंटा रैली में बैठे रहते हैं, ये बड़ी बात है और इसका सम्मान करना चाहिए किसी भी नेता के लिए। तो उनकी शक्ति के सामने अगर आप खड़े होकर बता दें कि कुछ बातें गलत कही जा रही हैं और वो भीड़ जो उस उस नेता को सुनने के लिए धूप में अपने आप को जला रही है वो सुन ले थोड़ी देर के लिए और सोच भी ले, तो ये बड़ी बात है। तो बहुत लोग ऐसे हैं जिन्होंने माफ़ी मांगी है, बाकायदा लिखकर माफ़ी मांगी है और उन्हें लिखने की कोई ज़रूरत नहीं थी। Facebook के इनबॉक्स में क्या फ़र्क पड़ता है या जीमेल में कि माफ़ कर दीजिए। तो चेंज आया, लड़कों ने आ, सामने से गाली देना बंद कर दिया, लेकिन व्हाट्सएप ग्रुप में वो मुझे गाली देते हैं। तो जैसे इलाहाबाद शहर से ही कुछ लड़कों ने लिखा कि सर अब आप नौकरी सीरीज़ की बात बंद कर दीजिए, अच्छा नहीं लगता क्योंकि केवल आप ही बोलते हैं और आपके बारे में हम इस व्हाट्सएप ग्रुप में दो लाइन तारीफ में नहीं लिख सकते क्योंकि गालियां पड़ने लगती हैं कि ये वोटर को बदल देगा। तो ये बात है। तो उन लड़कों ने कभी छिपाई नहीं, वो अब आपस में व्हाट्सएप ग्रुप में मुझे गालियां देते होंगे, लेकिन उन्होंने
तो देश इतना बदल गया ना रवीश पिछले आठ साढ़े आठ सालों में कि हम्म
दुख होता है इस बात का, इस बात का दुख होता है कि ये कोई बदलना नहीं हुआ ना, कि जहां एक पत्रकार को चलने के लिए बंदूक लेके चलना पड़े, फैमिली के साथ ना निकल पाए, और आप उसकी नौकरी की भी बात करें वो आपको गाली भी दे रहा है।
हम्म।
अजीब है ये, मतलब।
तो ये चूंकि आप लगातार नफरत के खिलाफ, नफरत की राजनीति के खिलाफ, झूठ के खिलाफ, सत्ता की तरफ से, सरकार की तरफ से, नाम लें तो सीधे प्रधानमंत्री की तरफ से लगातार जो झूठ बोला जाता रहा रैलियों में, झूठे दावे, झूठे वादे, इस पर लगातार आप बोलते रहे, ब्लॉग में लिखते रहे, एनडीटीवी पर लिखते बोलते रहे, लेकिन कुछ बदलाव हुआ?
बहुत बदलाव हुआ। लोग मतलब अब कई लोग बात करते हैं, कई लोग बात करते हैं उस तरह से, अलग अलग भाषाओं में बात करते हैं। बदलाव काफ़ी हुआ है। हमेशा आ, किसी हार जीत के रूप में नहीं देखना चाहिए। हम जो बदलने की कोशिश कर रहे हैं वो बात विचार की है। हमारे पास तो कोई गुप्त इलेक्टोरल फंड तो है नहीं कि कई हजार करोड़ आ जाए इलेक्टोरल फंड के रूप में, वो तो उन्हीं के पास है, bjp के पास है। तो लेकिन चेंज है और ऐसी बात नहीं है। एक तो चेंज है कि वो नौकरी की बात कर रहे हैं ना, वो किसकी बात कर रहे हैं? वो नौकरी सीरीज शुरू किसने की थी? तो वो एक तरह से प्रधानमंत्री जब कहते हैं कि दस लाख नौकरियां देंगे, वो ये कह रहे हैं कि रवीश कुमार ने ठीक कहा था, अब मुझे उसकी बात पसंद है, चूंकि मैं रवीश कुमार का नाम नहीं ले सकता, लेकिन मैं नौकरी देने की बात कर रहा हूं। ये एक पत्रकार की स्थिति है समाज में। इससे आप Narendra Modi इस मेरे इस हक को छीन नहीं सकते हैं। मैंने उनको मजबूर कर दिया कि टेबल पर आइए और नौकरी की बात कीजिए। उनको करनी पड़ी कि नहीं करनी पड़ी? उसको उसी परीक्षा व्यवस्था को लेकर और नौकरी देने की बात को लेकर उन्होंने बड़ा इवेंट बनवाया कि नहीं बनवाया? बनवाया ना। वो 2019 में पुलवामा के कारण वो नौकरी का मुद्दा तब भी था, तो उन्हें लगा कि वो मजाक उड़ा सकते हैं कि पकौड़ा तलना भी, आज वो वही बात वो क्यों नहीं कह देते कि पकौड़ा तलना भी तो रोजगार है, हम क्यों देंगे रोजगार?
तो वो भले मुझे इंटरव्यू ना दे सके, लेकिन वो उनसे जो अपॉइंटमेंट लेटर ले रहा है ना युवा, उसको पता है कि ये मुद्दा बना, कैसे देंगे वो लोग, अब क्या करेंगे उनसे?
ये आप इंटरव्यू कर नहीं, इंटरव्यू करना चाहते हो आप पीएम का?
अब तो उन्होंने छुटकारा ही पा लिया मुझसे। भाई देखिए, अगर मैं रहता 2024 तक तो जो आठ साल में प्राइम टाइम के जरिए मैंने उनके सरकार के तमाम तरह की गलतियों को डॉक्यूमेंट किया था ना, ये साल आने वाला उनको फिर से दोहराने का साल था, बताने का साल था। जितना ऑथेंटिक रूप से मैं बताता और रिकॉर्ड के साथ, इतना रिकॉर्ड किसी भी जर्नलिस्ट के पास नहीं है, किसी भी प्रोग्राम में नहीं है। फर्जीवाड़ा नहीं है कि चार लोग आकर बोल गए बक्से में चाय चाय करके चले गए। एक एक डॉक्यूमेंट उस समय की खबर के हिसाब से संसद में क्या कहा गया है, प्राइम टाइम उसका डॉक्यूमेंट है, तो उससे तो उनको छुटकारा मिल गया। तो वो एक एनडीटीवी उस बेंचमार्क था, उससे छुटकारा मिल गया, एक मुझसे छुटकारा मिल गया कि भाई अब हटाओ, अब अपना यूट्यूब करेंगे या ट्रेन में भारत दर्शन करेंगे, अब करते रहें तो ठीक है,
आपने कहा उन्होंने छुटकारा पा लिया।
पा ही लिया ना। एक पार्टी ने मेरा बहिष्कार किया, मैं इसको बार बार रोज रोज नहीं दोहराता, पर bjp ने तो मेरा बहिष्कार किया, उनके सरकार के मंत्रियों ने मेरा बहिष्कार किया, मेरे कार्यक्रम में नहीं आते थे वही मंत्री।
हम्म।
एक मंत्री तो आए तो मैंने कहा मैं क्यों मिलूंगा, मैं किसी नेता से नहीं मिलता। मैं गुस्सा गया आ, किसी पे कि मुझे मिलाया मत करो किसी नेता से। तो उन्होंने कहा नहीं, हम लोग तो इन्हीं को बुलाना पड़ता है, तो आप हमारे लिए चल लीजिए, हमारी नौकरी की बात है। तो मैं चला गया तो वो मंत्री जी बड़े पावरफुल मंत्री हैं, खड़े हो गए, झुक गए, बोले कि हम आपके कार्यक्रम की योग्यता के अनुसार तैयारी करके आएंगे, आप अगर हमें बुलाएंगे तो।
हम्म। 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 तो चूंकि आपने कहा रवीश की
और वही मंत्री इस तरह के ट्वीट करने लगे, बातें करने लगे, मैं तो हैरान था। मतलब 2014 से पहले तो मैं आपको सबसे योग्य आदमी नजर आता था, पूरे टीवी इंडस्ट्री में उनको सबसे योग्य अलग नजर आता था।
बहुत लोग मैसेज करते होंगे कि मुझे अपने शो में बुलाओ।
हाँ, बहुत लोग मैसेज करते थे। मैं घबरा गया कि मैं कौन से प्रोग्राम में आ गया हूं कि हर सुबह इतने बड़े-बड़े ऑपोजिशन लीडर के मैसेजेस आ रहे हैं, फोन आ रहे हैं, वो सब bjp के लोग होते थे। बाद में उन्होंने ही मेरा बहिष्कार किया। तो एक अदना सा आदमी जिसका आप बहिष्कार भी कर रहे हैं, तो उसको क्या इंटरव्यू देंगे? इंटरव्यू दिया था ना किरण बेदी ने, तो क्या हुआ था आपको पता है ना?
हम्म।
उनको क्या,
हाँ, मुलेठी, मुलेठी, मुलेठी वाला सवाल याद।
उनका झूठ पकड़ा गया था और उनको कैंपेन से वापस किया गया था।
हम्म। हम्म।
ये मेरे इंटरव्यू का असर था।
हम्म।
तो ये ऐसे इंटरव्यू का दोहराव ना हो जाए, ये खतरा कौन लेगा? उससे अच्छा है कि हम हाँ, हाँ तो आम वाले को देंगे इंटरव्यू।
आम वाले को दे इंटरव्यू। हाँ, और दूसरा जिनको फकीरी दिखेगी उनको देंगे।
तो अब वो हाँ, वो हाँ जो फकीरी देखने वाले को देंगे, तो फिर वो अपने यहां कोई किरण बेदी मोमेंट नहीं होने देना चाहते थे, तो उन्होंने सोचा इससे छुटकारा पाओ, तो पहले बहिष्कार करो।
हाँ।
फिर लगा कि ये तो जनता की बात करने लगा, नौकरी की बात करने लगा, अब हम नौकरी की बात करने लगे हैं, ये पता नहीं अगले एक साल में और क्या बात करेगा जिसको लेकर हमें बात करनी पड़ जाए, तो छुटकारा पाओ।
तो डेढ़ साल अभी बहुत अहम है।
बहुत अहम था, बहुत अहम था डेढ़ साल।
हाँ, हाँ।
और मैं जानता था कि
क्योंकि शुरू के पांच साल में तो रवीश आप सपने दिखाने में निकल गए, अच्छे अच्छे दिन अच्छे दिन। अब दस साल होने जा रहा है, तो अब ये सारे सवाल फिर से वापस धरती फाड़ के बाहर निकलते, जिसका आप जिक्र कर रहे हम्म हम्म
हाँ वो तो नहीं है ना, तो वो सारा रिकॉर्ड था हमारे पास, एक एक शो की सारे टेक्स्ट थे, तो हम बहुत आसानी से उसको अरेंज रीअरेंज कर सकते थे, दिखा सकते थे क्या हुआ नहीं हुआ। अच्छी बात, हम ये भी दिखाते कि आप आए दस लाख नौकरी देने की बात है।
हम्म
जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में वैकेंसीज हैं, आप देखिए कितने प्रोग्राम हैं प्राइम टाइम के उसमें, तो वो अकाउंटेबिलिटी हम दिखाते हैं कि दस साल में भी आप बताने की स्थिति में नहीं है। वो सब यूनिवर्सिटी कहाँ गई जो सेंटर ऑफ एक्सेलेंस बनने वाली थी? ये क्या एमिनेंट इंस्टीट्यूट कुछ है इस तरह का कुछ बनने बनने वाला था, कहाँ गई आज तक पता नहीं है किधर है।
एमिनेंस एमिनेंस कुछ था, यूनिवर्सिटी ऑफ एमिनेंस है। हम्म
तो एक था वो, अब चलिए कोई बात नहीं। हम्म
सोलह महीने की चुनाव की, तो ये अनकंफर्टेबल होता आपको लगता है ये?
होता, हमने हम लोग हम लोग हार और जीत तो नहीं प्रभावित कर सकते ना, लेकिन एक सवाल मौजूद रहता जनता के बीच में कि, और जब मैं प्राइम टाइम करता था तो रोज सुबह सुबह उसका वन मिलियन व्यूज़ हो जाता था।
हम्म
पूरे महीने का आप एवरेज देखें तो सिर्फ एनडीटीवी इंडिया पे ही करीब करीब वो दो करोड़ एवरेज व्यूज़ होता था उसका, तो वो चला जाता था, तो लोग लोग देख रहे थे और उसको सुन रहे थे।
हम्म हम्म हम्म
तो इतना अच्छा डॉक्यूमेंटेशन इस टाइम का तो बहुत कम जगहों पर हुआ है मीडिया में, तो उससे उनको तो एक तरह से मुक्ति मिल गई है।
हम्म
और अब वो मैदान पहले भी उनके लिए साफ़ ही है, तो उसमें अब क्या ही किया जा सकता है। लेकिन बात यह है कि आप बोलते हैं मदर ऑफ डेमोक्रेसी, और अगर ये डेमोक्रेसी की माँ है तो माँ ने ही अपने बच्चे को गोद से उठा के फेंक दिया है ना,
हम्म हम्म तो तो आपको ये लगता है, जैसे बहुत संजीदा होके आपकी बात कर रहे हो, आपको लगता है कि बहुत तयशुदा ढंग से ये हुआ?
यही हुआ ना।
आ, आपकी
अगर अगर किसी को नहीं लगता है तो मुझे हैरानी है।
हम्म तयशुदा
अगर किसी को ये बात नहीं लगती है तो मुझे बहुत हैरानी होती है कि क्यों नहीं लगती है।
हम्म
मुझे बहुत, मैं कई तरह के एनालिसिस देख रहा था, तो मुकुल केशवन ने टेलीग्राफ में लिखा है, एक बात लिखी है, और वो बहुत आखिर में उन्होंने एक बात लिखी है चलते चलते कि ये सब कुछ जो हुआ है वो किससे मुक्ति पाने के लिए किया गया है।
हम्म हम्म हम्म
वो दुनिया भर का बिजनेस और ये सब प्लान व्लान बनाते रहेंगे, वो हर कोई बनाता रहता है, उसमें कोई बात नहीं। हर झूठ बोल बोलने वाले चैनल का ना के स्लोगन में ट्रूथ होता ही होता है, तो वो वो तो हम कुछ हमारा कुछ कर नहीं सकते हैं। पर लोगों के इश्यूज़ के प्लेटफॉर्म का एक बड़ा नुकसान हुआ, एक वॉइस का नुकसान तो हुआ ही है, आ, उससे उनको मुक्ति मिल गई है, क्योंकि जो भी मुद्दा उठता है वो अंत में टेबल तक तो पहुंच ही जाता है अंत में। जैसे नौकरी सीरीज़ तो पहुंचा ना आखिर में, और आपको अब आप उसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है कि वो लड़के मुझे गाली देते हैं, लेकिन वो लड़के उनको ये भी पता है कि यही करता है लास्ट में। <laughs>
तो अब आपको रवीश मलाल है कि मतलब इस डेढ़ साल में 24 के पहले जो हम मजबूती से अपनी बात करते।
नहीं, अब जो चला गया तो अब क्या ही करें हम उसका, तो मैं पीछे मुड़ के तो नहीं देख सकता। ये तो आ, इतना बड़ा जो मदर ऑफ डेमोक्रेसी है वो जाने, उसका ज़मीर जाने, है ना, कि उसकी अंतरात्मा जाने कि आपने ये जो किया है और जो होने दिया है, तो ये आपकी अंतरात्मा पे बोझ बन के रहेगा। इतनी आसानी से नहीं जाएगा अजीत जी।
एक बात जो आपने कही,
निस्वार्थ बड़े बहुत ज़माना लगाया इसको काम करने में, सुबह शाम जला हूँ तपा हूँ, और उसके पेट पे लात मारी है आपने। ये बड़ी बड़ी अंग्रेजी बिजनेस प्लान, फर्जी दो नंबरी बिजनेस दुनिया का, तीन नंबरी बिजनेस, ये ज्ञान ये भाषा मेरे सामने मत लगाइएगा। ये ठीक किया नहीं। जितने कम संसाधन में जितनी साधना के साथ जो काम किया हो ना, सिर्फ उसका मूल्यांकन उसमें झांक कर देखेंगे। अभी तो लोग देखने वाले सिर्फ मेरी लोकप्रियता और दर्शकों के जमात के बारे में देखते हैं, उसके संसार के बारे में देखते हैं, लेकिन जब उस काम और उसके मेहनत के बारे में देखेंगे तो हड्डियां कांप जाएंगी कि कोई ऐसा कर नहीं सकता है। वो काम किया हूँ दिन रात बैठ के, आंखें धुंधली हो जाती थी टाइप करते करते,
इतने आंकड़े, इतनी जानकारियां, इतने व्हाट्सएप पर मैसेज, उसमें से फैक्ट निकालना, फैक्ट चेक करना, ये सब करना पड़ा होगा कई बार।
इतने आंकड़े देखता था मैं, इतना जो कोविड के समय का डॉक्यूमेंटेशन है, आप एक एक शो निकाल कर देखिए, सिर्फ पढ़ देना ही मतलब मुश्किल काम था उसको।
हम्म।
मैंने कोई आसान एंकरिंग नहीं की कि तीन दिल्ली में फालतू लोग जो आईआईएससी में बैठे हुए हैं उनको शो में बुलाया, कोई हैबिटेट से आया, कोई किसी यूनिवर्सिटी से आया, कुछ गप किया, बॉक्स लग गया और शो हो गया। मैंने वो काम नहीं किया। मैंने बहुत आर्टिकल पढ़े, मेरा घर किताबों से भर गया। तो ये जो काम किया है तो ये तो मैं मदर ऑफ डेमोक्रेसी से पूछूंगा ना, मैं चिल्ला के नहीं पूछूंगा, मैं एकांत में तो पूछूंगा ना कि,
लेकिन
तो मैं पूछूंगा भाई, मैं भारत माता से मैं अकेले में तो बात कर सकता हूं ना।
क्या पूछोगे?
मैं पूछेंगे ना कि मेरे लिए क्यों नहीं जगह है तुम्हारे आंचल में, क्या कोई सेठ तुम्हारी जमीन खरीद सकता है, क्या कोई सेठ तुमसे बड़ा हो सकता है? पूछूंगा। वो माँ है, मैं उससे कुछ पूछ सकता हूँ।
बहुत संवेदनशील बात कर रहे हो रवीश। दर्जनों चैनल हैं, न्यूज़ चैनल तो देश में न जाने कितने हैं, अब गिनती करना भी मुश्किल है। और एक रवीश कुमार जो हालांकि हम कह सकते हैं हम लोग एक पेशे में थे, कई बार दोनों अलग-अलग चैनलों में अलग-अलग असहमतियों पर भी हो सकता है काम कर रहे हो, लेकिन रवीश की पीड़ा निकल कर आ रही है कि जो आवाज़ जनता की थी, युवाओं की थी, बेरोजगारों की थी, दर्शकों की थी, नागरिक की थी, उसको, उस आवाज़ को आपने एक प्लेटफॉर्म दिया, उनकी परेशानियों मुश्किलों को आवाज़ दी, उस आवाज़ को छीन लिया गया या वो प्लेटफॉर्म आपसे छीन लिया गया। आपकी तकलीफ कुछ इसी शक्ल में,
वो तो यही कहेंगे कि हाँ हाँ हम तो कुछ नहीं किए, खुद चला गया है ना, वो तो यही कहेंगे। लेकिन जो परिस्थितियां हैं आप देखिए ना किस तरह से बना रहे हैं। खुद उन्होंने, अभी मैंने देखा कि दैनिक जागरण में उनका इंटरव्यू छपा है, फी पावर फीचर, और उसमें वो एडिटोरियल फ्रीडम की बात कर रहे हैं।
उनका मतलब
adani साहब का एक इंटरव्यू छपा है दैनिक जागरण में, आप वो तस्वीर दिखाइए उसमें, मैं भेज दूंगा। वो फीचर इंटरव्यू छपता है दुनिया के सबसे अमीर आदमी का, इंटरव्यू लेने वाले का नाम नहीं है उसमें, और वो पहले पन्ने पर है, और उसमें वो एडिटोरियल फ्रीडम की बात कर रहे हैं। मतलब आप ये कह रहे हैं कि हम इस लोकतंत्र में रहना है तो सोचने समझने की शक्ति भी समाप्त कर दें, क्योंकि उनके पास बहुत धन है, बहुत लोग हैं, कुछ शरीफ टाइप के जो डॉर्मेंट जर्नलिस्ट थे उनको पकड़ के ले आए हैं, जो अब थोड़ा सा आ, आ, अच्छा बिजनेस प्लान जिसमें ग्लोबल प्राइड इंडिया टाइप की चीजें डाल के छौंक के बोल देंगे तो चल जाएगा। आप अच्छा पर्दा लगा देंगे तो खिड़की के बाहर का दृश्य बदल जाएगा क्या? नहीं बदलेगा ना। तो बहुत सारे मुद्दे अभी तड़प रहे हैं बाहर आने के लिए। मैं भी नहीं उठा पाता था, मैं बहुत लोगों को लिखता था कि मैं नहीं उठा सकता हूं, मेरे पास अब संसाधन नहीं है, मैं हर राज्य के इश्यूज को नहीं उठा सकता हूं। कई जगह पे ब्यूरो बंद हो चुके थे, उसकी भी गालियां मैं सुनता था कि आप वहां का नहीं उठा रहे हैं, आप वहां का नहीं उठा रहे हैं। वो गालियां किसी और को नहीं पड़ रही थी, किसी और एंकर को। जो फर्जी इंटरव्यू चला, फर्जी का मतलब उस इंटरव्यू का कोई मतलब नहीं होता है, तो इंटरव्यू तो जेन्युइन ही होता है, पर हम कह रहे हैं कि उसका क्या मतलब है। एक आदमी का दिन भर आप इंटरव्यू किए जा रहे हैं, कितने एक्सक्लूसिव इंटरव्यू चले होंगे, उनका कोई स्टैंडिंग है कहीं में, किसी मेमोरी में है कोई? लेकिन बड़े-बड़े एंकर दिन भर वो एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में अपना जा, जा, जीवन गुजार के और एंकर बने हुए चल रहे हैं। वो मैं किसी भी, किसी भी नॉर्मल एंकर की बात कर रहा हूं, रोज की भी बात कर रहा हूं।
आप पीएम के इंटरव्यू की बात कर रहे हैं,
तो वो सारे इश्यूज जिनको मैं नहीं उठा, मैं रोता था कि भाई मुझे छोड़ दो, कम से कम मुझे मत मैसेज करो, हजार मैसेज कर दियो, मैं नहीं उठाऊंगा तुम्हारा, मेरे पास लोग नहीं है, मेरे पास आदमी नहीं है जाके वेरीफाई करे, इतने खतरे बढ़ गए हैं। तुम 333 लिख दियो, अगर वहां 300 होगा तो वो सरकार एफआईआर कर देगी, मैं क्या करूं? तो ये सारे इश्यूज आते ना, ये उठेंगे क्या? उठे तो अच्छी बात है, फिर उठेंगे तो फिर एनडीटीवी खरीदने की क्या जरूरत थी? इतने सारे जो चैनल हैं वहां उठ जाए।
लोगों को भला हो जाएगा।
तो रवीश ये बताओ, अ, अभी adani ने एक्वायर किया, जिस दिन आपने इस्तीफा दिया शायद उसी दिन, अ, प्रणय राय और राधिका रॉय ने इस्तीफा दिया, शायद बोर्ड से एक दिन पहले दिया, तो आपने इस्तीफा दिया, आपको अभी कहा तो गया नहीं था adani की तरफ से, ये उनके लोग कह सकते हैं कि हमने कहाँ कहा था कि रवीश
एक दिन पहले कोई खबर है तो भाई वो कौन है, कौन है ये तो हम जानते हैं ना,
हम्म,
वो कौन है ये तो हम जानते हैं या हम नहीं जानते हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं होनी चाहिए ना कि वो कौन है। इसलिए मैंने वो गोदी सेठ और सेठ का फर्क बता दिया था उस वीडियो में, तो किसी को भी देख लेना चाहिए। तो इसलिए वो टेक ओवर, हर टेक ओवर को एक चश्मे से मत देखिए फिर,
हम्म, तो गोदी सेठ के नाम जो मैसेज दिया आपने, संदेश दिया,
वो मीडिया के सभी गोदी सेठों के लिए है।
हाँ जो भी है, लेकिन, अ, ये फिलहाल, अ, उन्हीं गोदी सेठ के लिए है अगर देखें प्रतीकात्मक तौर पर, क्योंकि आखिरी गोदी सेठ अभी वही है जिन्होंने लिया, बाकी एक गोदी सेठ ने ज़्यादातर चैनल में इन्वेस्टमेंट कर ही रखा है।
हाँ।
तो जो आपने कहा, जिसमें एक बात आपने रवीश ने कहा कि इस देश की महान जनता को कोई गोदी सेठ चौवन्नी ना समझे, इसके स्वाभिमान से ना खेले, वरना वो अपनी जेब से केवल एक एक चौवन्नी निकाल कर रख दे तो दौलत का ऐसा पहाड़ बन जाएगा कि सेठ की सारी दौलत चौवन्नी बन जाएगी।
आप जानते हैं चार आने की ताकत क्या है? गांधी ने जब कांग्रेस, जब गांधी जुड़ते हैं तो उसकी सदस्यता चार आने की थी,
चार आने। हम्म,
तो उस चार आने ने इतनी ताकत दी लोगों को और आज़ादी के संदेश को घर घर में पहुंचा दिया और हर आदमी आज़ादी की लड़ाई का स्टेक होल्डर बन गया, सिर्फ कुछ लोगों को छोड़कर
हम्म,
जो अलग संगठन बनाकर अलग अलग कदम ताल कर रहे थे। तो ये उस चार आने की ताकत है, उस चरन्नी की,
हम्म, जो अब दिखता नहीं, खत्म हो गया, जमाना हो गया।
जो अब है, है नहीं, तो अब तो आउट ऑफ मतलब चलन से बाहर है।
हम्म, अब तो 2000 चल रहा है, वो भी पता नहीं कब आउट हो जाएगा।
तो ये जो चल रहा है ना कि हर चीज ताकत से खरीद लेंगे, पैसे से खरीद लेंगे, जनमत को इलेक्शन स्ट्रेटेजिस्ट बुला के पैसा झोंक के हवा को इधर से उधर कर देंगे, कोई चुनाव होगा तो आफ्ताब आ जाएगा, कोई चुनाव आएगा तो हिजाब पर मुद्दा आ जाएगा।
हम्म,
तो वो सफलता तो मिल रही है उसमें, लेकिन हर समय आप पब्लिक के, के स्वाभिमान को ना आप उसको जूता मत मारिए। ये गजब जनता है, इसको पता है कि ठोकर क्या है, और हत्या क्या है, इसको वो बहुत तरह के जख्म बर्दाश्त कर लेती है, पर कुछ चीज़ है उसमें जहां आने के बाद वो ना कह देती कि ये बर्दाश्त नहीं करेंगे। ठीक है, हमारे जैसे पत्रकार आएंगे जाएंगे, आते जाते रहते हैं, कोई बड़ी बात नहीं।
उसी वीडियो में रवीश आपने कहा, आपने जनता का जिक्र किया, उस पर भी एक दो सवाल आगे करूंगा। उसी वीडियो में आपने कहा कि गोदी सेठ बिजनेस करे, लेकिन इस लोकतंत्र का बिजनेस न करे, सूचनाओं का बिजनेस न करे, देश की शान से खिलवाड़ न करे। तो एक तरह से सीधे सीधे आप चुनौती दे रहे हैं सेठ को, और उस सेठ को उन सेठों की याद दिला रहे हैं जो जीडी बिरला जैसे थे, जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई में भूमिका निभाई, या गांधी से जिनके रिश्ते थे और उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले और बाद के दिनों में चाहे जे आर डी टाटा हो। तो दोनों सेठ में काफी फर्क है। ये छे सेठ तो हर जगह कब्जा करना चाहता है,
हर जगह रहेंगे। मैं कोई बिजनेस विरोधी नहीं हूं, मैं तो खुद ही लोगों से कहता हूं कि ये एक बहुत क्रिएटिव रचनात्मक काम है और अगर आप इसको रचनात्मक तरीके से करें तो आप कुछ भी दुनिया में रच सकते हैं, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आ, और इसीलिए बहुत सारे लोगों ने आ, उसमें ये भी फ़र्क किया हुआ है कि बहुत सारे लोग अब जैसे जौनपुर से कोई इमरती लेकर आया, बेनी प्रसाद की इमरती 1855 से चल रही है, तो वो रचनात्मक कार्य है ना, तभी तो 1855 से लेकर अभी तक वो इमरती कायम है, उसका वजूद कायम है, उसका ब्रांड कायम है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसे बिजनेसमैन लोग भी हैं। लेकिन अगर आप मीडिया के स्केप को देखिए तो वो बार बार बताने की तो ज़रूरत है।
हम्म।
और ये बात लोग क्यों नहीं कहता है, मुझे इसकी बहुत हैरानी होती है।
हम्म।
मुझे लगता है कि मैं कह देता हूँ, इसमें क्या फ़र्क पड़ता है।
हम्म।
अब आपको जेल में डालना है डाल दीजिए, आप मुझे ज़िंदा नहीं देखना चाहते, आपकी मर्ज़ी है, हमने अपनी बात कह दी है।
हम्म।
अगर आप मुझे नुकसान पहुंचाकर इस लोकतंत्र पर और भारत माता पर अगर आप कोई गिल्ट डालना चाहते हो, अपराध बोध डालना चाहते हो, तो आपकी मर्ज़ी। हमने अपने हिसाब से अपनी सेवा कर दी, अपनी बात रख दी। मेरे मन में जो ख्याल आया कि ये लोग धंधा करने लगे हैं, ये लोग पहले से भी होता रहा है, मैं इसको लेके कोई ये नहीं हूँ, लेकिन अब जो हो रहा है ना, वो पहले से चली आ रही चीजों से हर बार मिला के मत देखिए।
हम्म। हम्म।
आप देखिए कि कितनी रिपोर्टिंग बंद हो गई है। अखबार तक में भीतर, मिनिस्ट्री के भीतर तक की बहुत सारी सूचनाएं बंद हो गई हैं। सब Twitter की रिपोर्टिंग कर रहे हैं, बहुत कम एक्सक्लूसिव खबरें हैं। जितने भी इन्फ्लुएंसर बने हैं Twitter पर, जो न्यूज़ एंकर हैं वहां पर, आप देखिए कि जब आर्टिकल 14 या स्क्रोल या वायर पे कोई इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी आती है, कोई ट्वीट नहीं करता है।
हम्म।
अब आप इसी से देख लीजिए कि वॉशिंगटन पोस्ट पर जो खबर आई है adani के बारे में, उसको कितने बड़े बड़े एंकर ट्वीट कर रहे हैं, कर सकते हैं वो?
हम्म। हम्म। हम्म।
तो चुटकुला वाला वीडियो लगा दीजिए जिसका एक लाख विजुअल आ जाए, फालतू का कुछ
पीएम के काफिले के बीच में एम्बुलेंस का लगाइए,
एम्बुलेंस, ये सब हल्का फुल्का कर लीजिए आप।
हम्म।
लेकिन जहां सीरियस बात है तो ये डर क्यों है?
क्या हमें ऐसा देश चाहिए कि हम डरपोक बन जाए? हम तो कभी भी नहीं थे, क्यों चाहिए? तो हमने एक सवाल के तौर पे छोड़ दिया, अगर ऐसा देश चाहिए तो ले लीजिए, फिर फिर <laughs> मैं क्या कर सकता हूं फिर?
हम्म हम्म। नहीं, वो डर पर भी आगे सवाल, लेकिन
मैं क्यों नहीं वॉशिंगटन पोस्ट की स्टोरी शेयर कर सकते?
हम्म
करके देखिए ना।
हम्म
स्टैन स्वामी की रिपोर्ट आई है, उसको क्यों नहीं आप शेयर करते हैं?
हम्म बिल्कुल। और कैसे उनकी डेथ हुई, एक सिपर उनको नहीं दिया गया और एनआईए उसके अगेंस्ट था।
हाँ, नहीं दिया गया। और उनके लैपटॉप में कितनी बार वॉशिंगटन पोस्ट में खबर छपी है।
हम्म।
कोर्ट ने संज्ञान, कोर्ट तो लेना चाहिए था कि कितनी सीरियस बात है, ये बार बार इस तरह की रिपोर्ट क्यों आ रही है कि बाहर से उनके लैपटॉप में, आपके फोन में ये सब चीजें कल प्लांट कर दी जाएं और चार साल के लिए जेल में बंद कर दिया जाए कि हम कोई देश के खिलाफ साजिश कर रहे हैं।
अब डेथ के बाद फिर आ रही है कि लैपटॉप में बाहर से कुछ चीज उसमें माल फंक्शन किया गया। हम्म हम्म हम्म
तो सामने ही हुआ ना ये सारी चीजें, और ये टेक्नोलॉजी से संभव है, तो इस देश में बहस क्यों नहीं हो रही है?
हम्म हम्म
बड़े बड़े एंकर देख रहे हैं, उन्होंने उस खबर को हाथ तक नहीं लगाई, ये डरे हुए हैं और वो ज्ञान देंगे हमारे ऊपर और जर्नलिज्म पे।
हम्म
तो ठीक है, आप जर्नलिज्म में हैं, सबको ही है, सबको ही रहेगा, जैसे जैसे रहेगा। मेरी जितनी समझ थी हमने समय पे हिसाब से बोला, मेरी भी बहुत सारी कमियां हैं, आप उससे बहस करते रहिए, बात कीजिए, ठीक है। अब हम पूर्व पत्रकार हैं,
नहीं नहीं, पूर्व पत्रकार नहीं हो आप, डिजिटल पत्रकार हो।
हम तो अब डिजिटल पत्रकार हैं, ठीक है।
आने वा, आने वाला समय अब डिजिटल का है।
अब तो हम कुछ भी कर सकते हैं, हमने आसमान की तो बात ही नहीं की, अब तो मैं कुछ भी कर सकता हूं।
और ऐसे भी आप, आप सरकार से सवालों का आ, आ, सिलसिला आपने कई साल चलाया, लेकिन आप 2014, 15, 16, 17 के उनके वायदों की ही लिस्ट आप देख लो तो 100 स्मार्ट सिटी बन जाना चाहिए था, गंगा सफाई हो जानी चाहिए थी।
हाँ, वो सारा, हाँ हाँ, कंपटीशन हुआ था मेरठ में, लोग आइडिया देने लगे थे कि उनके स्मार्ट सिटी में क्या क्या होगा, और अखबारों में छपा करता था कि स्मार्ट सिटी प्रतियोगिता और यार लोग जा रहे सीरियसली।
हाँ हाँ, सही बात, छपा करता था। हम्म हम्म
तो अब जाकर उन उन अखबारों को अगर आप निकालिए कि मेरठ के अमर उजाला में स्मार्ट सिटी को लेकर कैसी कैसी कल्पनाएं चल रही थी, अंत में क्या हुआ?
हम्म हम्म। बिहार में भी था मुजफ्फरपुर और <laughs> लेकिन रवीश फिर बात तो ये है ना कि वो सौ स्मार्ट सिटी हो, गोद लिए हुए गांव आपको याद होगा कि लाल किले से कहा गया आदर्श गांव, गोद लेंगे, गोद लिया भी, छोड़ भी दिया, आज वो गोद लिया हुआ गांव किस हाल में है, नहीं है।
हाँ, आदर्श गांव, हाँ हाँ, कम से कम उनके सांसद तो बना देते।
ऐस सही बात है। तो वो ऐसी लिस्ट लंबी है रवीश, लेकिन इन सवालों को आप उठाएं या डिजिटल पर कोई उठाए या हम जैसे लोग उठाएं, लेकिन जनता क्या गंभीरता से ले रही है, ये ज्यादा बड़ा सवाल है। और उस उन सवालों के आधार पर जनता को राय शुमारी या राय बना रही है, ये और बड़ा सवाल है।
ये लड़ाई है, जनता को नेता अपनी तरफ से एक अलग दिशा में ले जाना चाहता है, साहित्यकार जनता को एक अलग तरीके से संवेदनशील बनाना चाहता है, उसी बीच में कोई फिल्मकार आ जाता है जो बहुत तरह की अश्लीलताओं के साथ जनता को कहीं और बहा के लेके चला जाता है। तो कुछ भी फिक्स नहीं है, वो लगातार जनता जो है वो हवा की तरह बहती चली जा रही है, तो वो कहीं जाएगी कहीं आएगी।
इसका मतलब ये नहीं कि साहित्यकार लिखना छोड़ दे, पत्रकार पूछना छोड़ दे और फिल्मकार फिल्म बनाना छोड़ दे, क्योंकि जनता सिर्फ राजनीतिक, एक ही तरह के राजनीतिक फैसले की तरफ जा रही है। वो पहले भी जाती रही है, आगे भी जाती रहेगी। अभी ये दौर कुछ दूसरा है, उसमें बहुत सारे संस्थाओं की भूमिका है, हम लोग सब देख ही रहे हैं अपने आसपास में। पर हमें अपना काम करते रहना चाहिए।
हम्म।
अगर लोग अपना काम ना करते तो कोई गणेश शंकर विद्यार्थी नहीं होता तो गांधी 1917 में चंपारण नहीं गए होते।
हम्म।
कोई पीर मोहम्मद मुनिस नहीं होते जो चंपारण से रिपोर्ट कर रहे थे। अगर वो नहीं करते तो गणेश शंकर विद्यार्थी को पता नहीं चलता कि चंपारण में क्या चल रहा था।
क्या हो रहा है? हम्म।
और वो उन खब, छपी हुई खबरों को देखकर गांधी इरादा नहीं बनाते कि चंपारण चलना ही चाहिए।
हम्म।
तो इसलिए आ, हमारा अतीत यह कहता है कि हमें अपना काम करते रहना चाहिए। ठीक है।
लेकिन यहाँ से भविष्य की अगर बात करें तो रवीश, दिखता है कि कुछ चीजें बदल रही हैं या आपके भीतर भी हताशा लगती है? जैसे मैं कहूं तो कई बार हताश होते हैं कि दीवार में सिर मारने जैसा है, आप कुछ भी कहते समझाते रहो।
नहीं <laughs> नहीं, मैं हताश नहीं होता हूँ।
वो जैसे होता है ना बिहार में कहावत है, पंचों की बात सिर माथे खूंटा यही गड़ेगा। बात तो सही कह रहे हैं सर, रोजगार, नौकरी, ते, तेल, डीजल, पेट्रोल सब चीज है, लेकिन फिर भी हिंदू।
लगता है ऐसा है, लेकिन ऐसा ऐसा हो नहीं सकता है। उम्मीद रखनी चाहिए, और वो उम्मीद का कोई अगर आप डेडलाइन दे देंगे तो बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। हमने इतनी सघनता के साथ इस तरह से आ, कभी बात भी तो मीडिया को लेकर नहीं होती थी ना। मीडिया जो दिखाता था लोग वही सच मान लेता था। अब ठीक है, उतना सारा गोदी मीडिया को करोड़ों लोग देखते हैं, ये बात तो सच है ही, लेकिन वो लोग भी कहीं जाके सीना तान के पब्लिक में नहीं बोल पाते हैं। <laughs> बहुत सारे लोग जो मुझे नहीं देखते हैं वो भी पब्लिक डिस्कोर्स में कहते हैं हम तो रवीश को देखते हैं।
हाँ नहीं, वो कहते होंगे, वो कहते होंगे और कहते हैं।
तो तो उन्हें भी मालूम है कि वो क्या कर रहे हैं।
हम्म।
मैं बस इतना ही कहना चाहता हूं कि क्यों गोदी मीडिया देखकर आप देश को शर्मिंदा कर रहे हैं? मत देखिए। इससे आसान किसी भी देश के लिए आप क्या कर सकते हैं? टीवी नहीं देखना है बस,
नहीं, बात ये बात तो आप कई सालों से कह रहे हैं।
है ना। इसमें तो ना कपड़े गंदे होंगे, ना आपको आपका बीपी बढ़ेगा, ना आप बीमार पड़ेंगे, रात को अच्छी नींद आएगी।
हम्म।
बहुत लोगों ने टीवी देखना बंद कर दिया अजीत जी, मेरे कहने के बाद।
हम्म।
मुझे लगा था कि कोई नहीं सुनेगा, लेकिन बहुत लोगों ने बंद कर दिया। ऐसे बहुत सारे लोग मिलेंगे जो टीवी नहीं देखते हैं, अच्छे लोग हैं जो टीवी नहीं देखते हैं।
हम्म।
शायद वही लोग हैं जो शाम के वक्त अब ओटीटी प्लेटफॉर्म पे चले गए हैं और वहाँ एक नया बिजनेस है। अब जो शाम है वो सिर्फ न्यूज़ की शाम नहीं है, न्यूज़ भी एक एलिमेंट है, लेकिन अब हर दर्शक की जो शाम है वो कई तरह की शाम है उस माध्यमों में ही। हालांकि मैं चाहता हूं कि उन माध्यमों से वो उनकी मात्रा कम और लोग थोड़ा टहलें ज़्यादा करें, बीमार कम पड़ें, लेकिन फिर भी तो इसलिए पता है कि आ,
रवीश,
कि अच्छे दर्शक कहीं और चले गए हैं।
और कुछ दर्शक अब आपके यूट्यूब पर आएंगे, आपके वीडियो देख रहे हैं।
हाँ, मैं कर पाऊंगा तब तो, मतलब उतना अच्छा कर पाऊंगा तब तो। <laughs>
कि जैसे डर का जिक्र रवीश आपके भाषण में, आपके लेखन में, सेमिनार में, हर जगह बहुत हुआ है। वो डर का जिक्र करते हुए आप ट्रोल की बात करते हैं, जो आपको गालियां देते हैं उनकी बात करते हैं, उन चेतावनियों की बात करते हैं, धमकियों की बात करते हैं, किस बात का डर लगता है आपको? वो डर का स्केल क्या है?
वो आया बहुत धीरे धीरे, जब ट्रोलिंग से शुरू हुआ, किसी भी बात को तोड़ फोड़, देखिए हमेशा याद रखना चाहिए, आ, बिल्कुल हमको आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, नहीं पड़ना चाहिए, लेकिन वो सिंपल ट्रोल नहीं है, वो जो कहते हैं अंत में वही होता है वो।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उसी ट्रोलिंग की वजह से, उसी नेचर के आ, अभियान की वजह से कई लोगों की सड़कों पे जान गई है, भले हमारी आपकी ना गई हो। तो वो धीरे धीरे आया, एक तरह से माहौल में जहर फैलाया गया। वो अपने आसपास जहां आप गुजर रहे हैं, जहां आप जहां कहीं जा रहे हैं, वहां लोगों लोग भी उसी तरह से बिहेव करने लगे, करते भी हैं उस तरह से आके। आ, तो वो एक डर घुसता है। फिर लोग आपको बताना शुरू कर देते हैं कि ये लाइन मत लिखो, ये मत बोलो, केस हो जाएगा, ये मत करो नहीं तो वो ट्रोल कर देंगे, ये मत करो नहीं तो नोटिस आ जाएगा, फिर बैन कर देंगे, तरह तरह। तो बहुत तरह के डर, मतलब एक पहले होता था कि हमको ये स्टोरी करेंगे तो एडिटर को दस सवाल का जवाब देना पड़ेगा, अब लगता है कि एडिटर भी तो वही हो गया, ट्रोल हो गया है, तो वो अब सारा सवाल बाहर वाले जो ट्रोल हैं उनको जवाब देना पड़ रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो एक हाईजेक तो हो ही गया है। वो डर बहुत वाजिब है, वो सिर्फ डर मेरा डर नहीं है, वो वो डर आपका, आपके भीतर का डर महसूस करके आ गया, लोगों के भीतर का डर महसूस करके आ गया, समुदाय के भीतर का डर महसूस करके आ गया, बहुत सारे जेन्युइन लोगों के भीतर का डर महसूस करके आ गया।
हम्म। हम्म।
तो सबका डर मेरा डर भी बनता चला गया धीरे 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 करके। और जिस तरह का आघात था वो साधारण तो नहीं था किसी पर भी।
आघात आघात मतलब?
आघात, मानसिक आघात, शारीरिक आघात भी, बहुत सारे इंसिडेंट हैं जो मैं बताना नहीं चाहता। तो वो सारी चीज़ें भी हो रही थी बहुत वास्तविकता में भी, कि
कुछ आपने कहीं जिक्र किया था, कहीं धक्का मुक्की या ऐसा भी कुछ हुआ?
हाँ, बहुत तरह के हमले और इस तरह की चीज़ें। तो आ, कोई वीडियो वीडियो तो बनता ही रहता है, वो सारी चीज़ें, फ़ोन पे गालियाँ, और दूसरों के बारे में तो पढ़ रहे थे ना कि दूसरों के बारे में ऐसा कर दिया, किसी और रिपोर्टर के बारे में पढ़ रहे हैं कि फील्ड में उसके साथ हुआ है।
हम्म। हम्म।
तो एक जगह तो हम घिर ही गए थे, पता नहीं वहाँ से वापस लौट पाते कि नहीं लौट पाते, लेकिन निकल आए खैर किसी तरीके से। तो वो धीरे धीरे चीज़ें बन जाती हैं।
कहाँ? चलिए ठीक है।
हाँ, तो आ, तो सब चलता रहा ये सब।
हम्म।
तो मुझे लगा कि बहुत लोग जो हैं वो डर से बोल नहीं रहे हैं,
हम्म।
तो मुझे लगा कि फिर कहना चाहिए कि भाई इस डर से लड़ो, बोलो इस डर से।
हम्म। हम्म।
अपोजिशन के लोग डर से नहीं बोलते थे, उनके भीतर भी डर फैल गया था।
हम्म।
जबकि कितनी ही बार लोकप्रिय नेता इस देश में पैदा हुए, कितने ही लोकप्रिय नेता शानदार मेजॉरिटी लेकर आए और पूरा हंगामा मचा दिया, और लेकिन कोई इस तरह से घबराया नहीं कि कोई उनके आने से कोई जान चली जाएगी या हम अब लिख बोल नहीं सकते, पढ़ नहीं सकते हैं।
हम्म।
ये तो चौदह के बाद ही हुआ ना।
हम्म। चौदह के बाद ये भी हुआ कि जैसे स्वभाव से आप ऐसे भी शायद थोड़े एकाकी रहने वाले आदमी हैं, आपने कई बार कहा आप अकेले में रहते हैं, आप बहुत ज़्यादा पार्टीबाजी या बहुत ज़्यादा इधर उधर बहुत
हाँ, मैंने अभी व्हाट्सएप स्टेटस डाला है कि शादी ब्याह जन्मदिन सभा सेमिनार में ना बुलाएं। <laughs>
ना बुलाएं, तो आप इन सबसे थोड़ी दूरी पहले भी बनाते रहे। लेकिन ये भी बदलाव हुआ होगा कि एक होता है चुना हुआ एकाकीपन कि हमने इस एकाकीपन को चुना, एक होता है थोपा हुआ एकाकीपन कि ऐसी स्थितियां बन जाए कि आपके आसपास के परिवेश के लोग दूसरे नजरिए से आपको देखने लगे और एलियन की तरह ये आपको अलग मानने लगे क्योंकि आप उनकी तरह से नहीं सोच रहे हो जैसे वो सोच रहे हैं, जिनकी सोच में कुछ नफरत है, कुछ कट्टरपंथ है, कुछ कहीं आ, Modi भक्ति है या अलग-अलग आयाम है। उसने भी आपको और एकाकीपन किया और कहीं हताश किया?
दोनों ही बातें हैं, दोनों का ही रोल है। एक तो मैं स्वभाव से भी था और कुछ थोपा हुआ भी है कि हर जगह हर समय नहीं जा सकते हैं। जाने से पहले सोचना तो पड़ता ही है कि किस तरह के लोगों से मुलाकात होगी, क्या वो हरकत करेगा। तो और ये बातें स्वाभाविक रूप से भी आती हैं कि कहाँ जाना है, नहीं जाना है। तो बहुत तरह के चेक्स एंड बैलेंसेस होते होते अंत में कि छोड़ो हटाओ, फिर किताब उठाओ पढ़ो फिर।
नहीं, मैं मैं जैसे कहना ये चाह रहा था कि जैसे क्या हुआ, चूंकि आपने कहा ये सब 2014 के बाद हुआ कि बहुत सारे लोग जो आपके व्हाट्सएप पर परिवार के लोग, एक्सटेंडेड फैमिली के लोग, रिश्तेदार जो आपको आप पर गर्व करते होंगे और आपके साथ लगातार।
<laughs> रिश्तेदारों से तो मेरा कभी उतना नज़दीकी संबंध रहा नहीं, क्योंकि मैं बहुत कम दिल्ली आ गया तो फिर ये सब टूट गया फिर बीच में वो तो।
ओके। हम्म।
लेकिन परिवार के लोग तो मोटा मोटी साथ ही हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि उन उनसे तो काफ़ी सपोर्ट मिला मुझे फैमिली के लोगों से।
हम्म। जैसे बहुत के परिवारों में हुआ, एक्सटेंडेड फैमिली में खासतौर से माँ बाप भाई बहन में नहीं होता है कि लोगों में ऐसी मोर्चेबंदी और लामबंदी हो गई सोच के स्तर पर, विचार के स्तर पर कि एक दूरी बन गई, दूरी बन गई।
हाँ। हाँ। हाँ, भयानक हुई। हाँ, एक्सटेंडेड फैमिली में भी हुआ हमारे हमारे यहाँ भी, लेकिन जो कोर फैमिली ग्रुप है उसमें ऐसा नहीं हुआ।
दोस्तियों में बचपन के सब एक तरह के लोग अभी भी कायम हैं।
हाँ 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 हाँ, मतलब उस तरह से वो लोग काफ़ी मुझे मालूम नहीं वो किसको वोट देते हैं, लेकिन वो मेरे लिए थोड़ा सा थोड़े चिंतित तो रहते ही हैं और साथ भी देते हैं वो लोग,
एक आरोप रवीश, बहुत सारे लोग जो आपके आलोचक हैं वो भी लगाते हैं। मैं जब दो दिन से थोड़ा Twitter पर, Twitter क्या गूगल पर देख रहा था कि डर को आप बहुत ज्यादा चिन्हित करते हो और
क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हो भी गया था ना।
और अतिरंजित कर देते हो डर को।
हाँ नहीं, अतिरंजित नहीं है, कम बताता हूँ, तभी तो आपको घटनाएं नहीं बताई मैंने,
हम्म हम्म
तभी तो जगह नहीं बताया आपको, जगह का नाम नहीं बताया, कम करके बताता हूँ। लेकिन वो वो डर, जिस डर की बात करता हूँ वो इंडिविजुअल कम है। एक डेमोक्रेसी के भीतर एक डर तो आ ही गया था, वो टूटा है थोड़ा, लोग अब बोलते हैं कम से कम,
हम्म वो डर सत्ता पोषित डर है,
वो टूटा है, उसी का डर है। तो ये वो लोग हैं जो खुद नहीं बोलते हैं डर से, लेकिन वो डर को ही क्वेश्चन कर रहे हैं कि नहीं डर नहीं है।
हम्म। हम्म
तो अगर आपको डर नहीं है तो आप वॉशिंगटन पोस्ट वाली स्टोरी शेयर कीजिए ना, स्टैन स्वामी वाली स्टोरी शेयर कीजिए।
हम्म हम्म हम्म
मेरे कहे हुए डर की बात को गलत साबित करने से अच्छा है कि आप स्टैन स्वामी की रिपोर्ट जो वॉशिंगटन पोस्ट में आई है नेहा मसीह की, आप उसको शेयर कर दीजिए।
हम्म
तो आप उतना तो कर लीजिए कम से कम।
हम्म या वो सवाल उठाकर देखिए जो बहुत जरूरी है, जो कहीं असर।
हाँ वो हाँ पूछ लीजिए फिर आप, फिर मैं भी देखूंगा कि अच्छा इतना डर नहीं है।
हम्म हम्म
<laughs> मैं देखूं कौन करता है जरा सा।
हम्म तो ये जो हम्म
पहले तो यही होता था ना कि एक कोई बड़ी खबर आती थी, हम आप सब कहते थे कि यार वहां एक्सप्रेस की स्टोरी देखो या हिंदुस्तान की स्टोरी देखो या उसकी स्टोरी देखो, पत्रिका की देखो या फिर वार्ता भारती की स्टोरी देखो, लोकमत की स्टोरी देखो, इतनी बड़ी है उसका फॉलोअप करो।
हम्म हम्म
अब तो ऐसी बड़ी खबरें आती हैं सब छोड़ के भाग जाते हैं। ये क्या है?
हम्म या 2010, 11, 12, 13, 14 अगर देखोगे आप तो उस दौर में यूपीए टू के खिलाफ कोई भी स्टोरी।
हाँ हाँ हाँ, जो जो लोग ये पोस्ट लिख रहे हैं कि डर को अतिरंजित किया, उन्हीं के पोस्ट पर जाके आप चेक कर लीजिए
हम्म
कि वो सरकार से संबंधित जो क्वेश्चन करने वाली खबरें कितना शेयर कर
चूंकि आप डर का जिक्र बार बार करते हो और कई बार आप ब्लॉग में, वेबसाइट पर, अपने टीवी शोज में, व्हाट्सएप पर आने वाले मैसेजेज का जिक्र करते हो, कई बार आपने स्क्रीनशॉट शेयर किया जिसमें गालियां भी थी, जिसमें आलोचना से कई कदम आगे जाकर धमकियां भी थी, तो उनका सिलसिला व्हाट्सएप पर एनडीटीवी से विदाई के बाद थमा है, कम हुआ है, कहीं खुशी है, कहीं गम है?
नहीं आया। एक दो लोगों की गालियां आई थी, पर मुझे तो कई हजार मैसेज आए और मैं उस पर देख रहा था।
हम्म हम्म
कई लोगों ने लिखा कि मैं Modi का समर्थक हूं और मुझे आज बहुत दुख हो रहा है।
कई लोगों ने लिखा कि मैं bjp का कार्यकर्ता हूँ, पर मुझे आज आपके लिए बहुत दुख हुआ है कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। ऐसे बहुत सारे मैसेज आए हैं अजीत जी, चाहने वालों के लिए भी आए हैं, जो Modi के समर्थक हैं, जो bjp के समर्थक हैं, उन लोगों ने भी लिखा है कि हम आपको मिस करेंगे और ये आपके साथ नहीं होना चाहिए था। तो वो कह नहीं पाएंगे, लेकिन ये बात सच है। <laughs> आप उनसे कभी निजी बातचीत में
हम्म।
पूछ सकते हैं, वो बता देंगे, वो कह देंगे कि हाँ गलत हुआ है।
तो ये तो कामयाबी है ना कि इतने इतने बीस पच्चीस सत्ताईस सालों का हासिल है कि इतने लोग चाहने वाले हैं।
काम
तो कभी जब अकेले होते होगे रवीश तो अपने पर थोड़ा गर्व भी होता होगा कि हाँ मैंने ये पा लिया।
ये नहीं होता है सचमुच, मतलब <laughs>
नहीं, कभी तो होता होगा कि मैंने ये पा लिया।
मतलब हम क्या बताएं आपको। देखिए रमन रमन मैग्सेसे मिला तो मैं आया और काम करने लग गया, तो मैंने उसकी कोई पार्टी भी नहीं दी।
मैग्सेसे। हम्म हम्म
और वो फिलीपींस में बहुत सारे तोहफे मिले थे हमें वहाँ पे, तो वो बैग अभी तक खुला नहीं है, वो बैग बंद ही रह गया क्योंकि वो हम काम करने लगे प्राइम टाइम में और उसकी दूसरी ज़िंदगी नहीं, तो वो वैसे के वैसा रखा हुआ है।
हम्म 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 हम्म।
तो और वो आ, वो अवार्ड माँ भी देखी तो एक साल के बाद देखी वो, मतलब ऐसा भी नहीं कि कहीं घर में सामने रखा हुआ है या ये है इस तरह से। तो किसी इन सब चीज़ों का कभी जश्न मनाया नहीं, मतलब तो वो, ये ये मैं चाहता हूँ, आपको शक होगा पर मैं चाहता हूँ कि मान लीजिए कि वो गर्व और टाइप वाला नहीं होता है कि हाँ।
नहीं नहीं, शक नहीं होगा, लेकिन मैं नहीं नहीं मैं गर्व नहीं, गर्व हो सकता है उस शब्द को आप बदल सकते हो, लेकिन कई बार आदमी को ये फील हो सकता है कि हाँ मैंने कुछ अच्छा किया कि इतने लोग बेशुमार प्यार।
प्यार मिलता है तो बहुत अच्छा लगता है मुझे।
हाँ,
हाँ, वो मैं एकदम आगे बढ़ के समेट लेता हूँ। ये बहुत दुर्लभ चीज़ है किसी से प्यार मिलना, और आ, कोई मिलता है तो मैं एकदम गले लगा लेता हूँ। मैं खुशी खुशी बहुत सारे लोग लोगों ने मुझे कलम, घड़ियाँ बहुत सारी दी, मतलब मेरे दर्शकों ने मुझे सब चीज़ दिया, मैं इतना बता सकता हूँ। बहुत अच्छे लोग हैं, इसलिए मैं उनको बहुत मिस कर रहा हूँ कि कि मैं उन्हीं के बारे में सोचता, ऐसा लगता है कि मैं उनसे बात कर रहा हूँ कुछ, ये मैं सोचता रहता हूँ।
तो रवीश कुमार को
अचानक उनसे कॉन्वर्सेशन में चला जाता हूँ और कुछ लाइन ने ऐसा लगा मैं उनसे बात कर रहा हूँ, मैं टाइप कर रहा हूँ प्राइम टाइम के बारे में और उनसे लिख रहा हूँ, और हमारे दर्शक फिर सर हिला रहे हैं कि हाँ हाँ इस तरह से बात है, नहीं नहीं ऐसे मत करो, ऐसे मत करो। हाँ, तो यही पंक्तियाँ सोचना, उसको इमेजिन करना, उसका इन्हीं सब में मैं खो जाता हूँ। मतलब
तो ये बताओ रवीश, देखो प्रशंसक मैं भी तुम्हारा हूँ और कई बार होता है कि आप किसी और संस्थान में होते हैं लेकिन रश्क उससे करते हैं जो आपसे बेहतर कहीं और कर रहा होता है। और मैंने बहुत करीब से रवीश कुमार के ग्रोथ को देखा है, दूर रहकर, बाहर रहकर। रवीश को कई तरह से लोग आकलन या परिभाषित कर सकते हैं आपके लेखों की वजह से, एक अच्छे ब्लॉगर जो आपने कस्बा लिखा, आपकी किताब, आपकी लेखनी, प्राइम टाइम, सामाजिक सरोकारों के प्रति कंसर्न, नागरिक अधिकारों के प्रति कंसर्न, लोकतंत्र और लोकतांत्रिक अधिकारों के प्रति कंसर्न, संविधान के दायरे में रहकर नागरिक चेतना को जगाने वाले या जगाए रखने वाले एक पत्रकार के तौर पर ये बहुत तरह से आपको परिभाषित किया जाता है और करते हैं आपके चाहने वाले, आपके प्रशंसक, आपको अवार्ड देने वाले। रवीश कुमार खुद को कैसे डिफाइन करता है?
एक अच्छा लिखने वाला। <laughs> अगर मैं चाहूँ तो आ, अपने आप को आ, मैं अपने आप को आ, अपने वाक्यों में देखना चाहता हूँ कि वो वहाँ है कि नहीं, आ, जो उसने लिखा है उसमें वो है कि नहीं है। तो मैं अपने लिखे में होना चाहता हूँ, यही मैं हूँ। और बाकी जो जीवन की असुरक्षाएं हैं, चिंताएं हैं, बेचैनियाँ हैं हैं वो अपनी जगह पर रहती हैं। उस रवीश को आ, कुछ अच्छे दोस्त हैं जो दिन रात देखते हैं और इस देश में भी हैं, इस देश से बाहर भी हैं, जो बहुत संभालते हैं। और फिर वो इसी तरह की कोई किताब बढ़ा देते हैं, कोई कहानियाँ बढ़ा देते हैं, तो मेरा दिन इसमें गुजर जाता है। लेकिन इसके बाद मैं थोड़ा चाहता हूँ कि जो वक्त मैंने परिवार को नहीं दिया वो अब मैं उस असंतुलन को दूर करूँ, थोड़ा घर के काम भी करूँ और उस घर में थोड़ा सा शामिल होना सीखूँ। क्योंकि तालाबंदी के बाद जब हम घर में रहने लगे तब पता चला कि हम इस घर में कितना नहीं रहते थे। हाँ, उस दिन से एहसास ये थोड़ा ज़्यादा हो गया, लेकिन तब भी प्राइम टाइम के कारण अब वक्त नहीं मिला। तो मैं ऐसा कुछ ज़रूर करना चाहूँगा कि आ, कुछ फैमिली के लिए मैं वक्त रखूँ, थोड़ा धीरे चलूँ और थोड़ा सोचूं, थोड़ा लिखूं और लोगों को ये महसूस करने दूं कि अब रवीश नहीं है <laughs> प्राइम टाइम में, और उनकी आदतों का जो हिस्सा है वो भी उस आदत से दूर जाएं, मुझसे दूर जाएं। इसलिए आप देखेंगे कि अगर मैं लोकप्रियतावादी होता तो तीन मिलियन पे मैं चार और वीडियो बनाता, पर आपने देखा कि मैंने कोई वीडियो नहीं बनाया। कई लोगों ने कहा कि ये पीक चला जाएगा, तुम्हारा मोमेंट है, है ना, लेकिन मैं चुपचाप मुस्कुराता रहा कि जो जा रहा है उसको मैं रोक नहीं सकता, जाने दो। <laughs> जो आ रहा है उसे भी मैं नहीं रोक सकता, तो आने दो, मैं गले लगा लूँगा। ये जीवन है, इसको आते जाते के बीच में हमें देखना चाहिए। और ज़रूर हम गुस्से में कई बार तन के बोल देते हैं, वो मैं भी बोल देता हूँ, इसी इंटरव्यू में कई बार बोला होगा, लेकिन याद दिलाते रहना चाहिए कि थोड़ा विनम्र होके, थोड़ा झुक के चलो, सीना तान के चलो, लेकिन इतना भी मत तानो कि कुर्ता फट जाए <laughs> और और वो सारा झूठ निकले कि इतना इंच का सीना है और इतना इंच का सीना है। तो नॉर्मल आदमी की तरह रहना सीखना बहुत ज़रूरी है कि बहुत ज़्यादा माध्यमों का हस्तक्षेप हमारे जीवन में हो गया है। तो ये सब अगर हम कर पाएँ तो लगेगा कि ठीक है, अच्छी बात है, कर पाए। अगर नहीं तो आजीविका चलाने के लिए मुझे मालूम नहीं कैसे दिन देखने पड़ेंगे। अगर दिन रात काम करना पड़ा तो करेंगे, फिर क्या करें, दुनिया करती है हम भी करेंगे।
हर आदमी अपने भविष्य को लेकर कुछ खाका, कुछ तयशुदा ढंग से, कुछ अचानक, कुछ भविष्य को लेकर कुछ तस्वीर सोचता है। ये एक्सटेंडेड उसी का सवाल है, थोड़ा कुछ और निकले। रवीश कुमार अपने को कैसे याद किया जाना चाहते हैं कि मुझे कैसे याद किया जाए?
बहुत मुश्किल है। मैं चाह, अगर आपने पूछ ही लिया है तो इस सवाल का कुछ ना कुछ जवाब देना ही पड़ेगा। मैं चाहता हूं कि जो मैंने मेहनत की है, आ, लोग उसके भीतर झांक कर देखें। जो बाहर बाहर जो आलोचनाएं कर रहे हैं, मैं चाहता हूं कि वो एक एक एपिसोड निकाल कर देखें, फिर उसकी बात करें, फिर वो देखें कि उसमें आ, क्या कहा गया है, कैसे कहा गया है। उतना कोई करेगा नहीं, इतना किसी के पास धीरज है नहीं। तो ठीक है, कोई किसी मेरे व्यवहार को लेकर खिन्नता जाहिर करेगा, कोई किसी मेरे कुछ लिखे हुए यहाँ वहाँ या अधूरेपन को लेकर खिन्नता जाहिर करेगा, तो चलता रहेगा। पर बहुत मुश्किल है मुझे याद करना। मुझे याद करने के लिए अगर आप ठीक से याद करना चाहते हैं बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, वो कोई करना नहीं चाहेगा। तो इसलिए मैं चाहूँगा कि आप मुझे भूल ही जाएं। <laughs> वो ठीक है।
रवीश कुमार को आखिरी बार बहुत खुशी कब मिली?
वो सब पारिवारिक है,
चलिए,
प्रोफेशनल भी हैं। जैसे ये फिल्म ही रिलीज़ हुई, हमें समझ में नहीं आया कि मैं बहुत खुश हूँ कि क्या हूँ, बहुत उदास हो गया, फिर बहुत चुप भी हो गया, बोला भी कुछ नहीं, क्योंकि फिल्म मेकर से मेरा रिश्ता दूसरा है। तो आ, तो अगर ये सब माइलस्टोन है, अगर माना जाए कि ये बहुत खुशी के लम्हे हैं, खुशी के लम्हे तो हैं, लेकिन कोई वैसे बहुत खुशी वाले मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि पिछले बहुत सारे ऐसे दिन आते रहे हैं।
बहुत मुश्किल है।
चलो <laughs> अब आखिरी सवाल करते हैं, बड़ा दुख कब हुआ जो लगे कि बहुत शॉकिंग हो गया मेरे लिए?
ऐसा कोई दिन आया नहीं। ऐसे तो बहुत हैं अजीत जी, बहुत पर्सनल नहीं होना चाहता।
ये एनडीटीवी से जाना भी है?
हाँ है। देखिए मेरा जीवन गुजरा है यहाँ, मैं चिट्ठी छांटता था, यहाँ ग्रुप एडिटर बना। जब मेल आया तो, और ऐसा नहीं कि कोई मैं जाए कोई हड़काने वाला ग्रुप एडिटर, मैं किसी को बताया भी नहीं कि मैं ग्रुप एडिटर हूँ, मैंने घर में भी नहीं बताया कि ऐसा कोई मेल आया है। तो ये भी नहीं कोई मैं सेलिब्रेट कर रहा हूँ या कोई मुझे बुलाकर सेलिब्रेट कर रहा है। तो जिस दिन वो मेल आया तो मुझे लगा मुझे तो इसकी ज़रूरत ही नहीं थी, ये क्यों आया, किसने भेजा है। <laughs> मैं इनबॉक्स बंद करके सो गया मैं कि इसकी अब मुझे क्या ज़रूरत है, इसकी तो कोई ज़रूरत नहीं है। इसलिए आप मुझे प्रोफाइल बायो में ये सब कहीं लिखा हुआ नहीं देखेंगे, नहीं पता चलेगा ना।
हाँ, मैं भी मैं भी पहली बार जाना समूह संपादक, मैं जानता था मैनेजिंग एडिटर हो आप। हाँ, आप ही की उससे मुंह से सुना जब वीडियो में, तो मैं भी लगा कि अच्छा ये कब हुआ।
तो हाँ, तो वो मेल देखा था मैंने।
हम्म।
मैं तो ऐसा भी नहीं था कि मैं कोई बुलाया कि चलिए आइए मीटिंग करते हैं हम चैनल का ये डिज़ाइन डिज़ाइन, क्योंकि मैं समझ गया था कि बाकी सहयोगी अपनी नियति के रास्ते चल रहे हैं, मैं अलग रास्ते चल रहा हूँ, तो मैं अलग ही चलूँगा।
रवीश, आपने जिंदगी में बहुत कुछ हासिल किया, बहुत कुछ हासिल मतलब दर्शकों का प्यार, लाखों लोगों का इस तरह से आप पर भरोसा, इन 27 साल के सफर में, खास करके बीते 20 सालों में। लेकिन यहां से जब अपने माजी में झांकते हो, अतीत में, तो कभी लगता है जिंदगी से कुछ शिकायत भी है?
हाँ, मतलब इतना पॉपुलर नहीं होता तो अच्छा होता, क्योंकि मेरा सुख, मेरे होने का जो सुख था कि दोपहर में जब घर में लोग सो जाते थे तो मैं गाड़ी लेकर किसी भी मोहल्ले में चला जाता था और किसी चाय की दुकान पे बैठ के लोगों को ऑब्जर्व करता था, देखता रहता था। तो जब से लोग मुझे देखने लगे वो देखना बंद हो गया। तो मुझे लगता था कि वो बहुत बड़ी कीमत मैंने चुका दी। उससे मेरे अंदर हर दिन कुछ नया आता था, कुछ नया लिखना, बोलना, नए शब्द आते थे, बहुत मज़ा आता था। उस, उसका सुख बहुत अलग है। मतलब एक तस्वीर ही लगाता था, लगता था कि वो मैं अकेले कहीं गया हूँ, शाहदरा में भटक रहा हूँ, और ऐसे ही गाड़ी लगा के किसी मोहल्ले की तरफ देख के मैं पैदल चलता रहता था, देखता रहता था। तो वो सब चीज़ें तो अब नहीं कर सकते हैं। शायद कुछ दिनों में जब लोग मुझे भूल जाएंगे तो मैं फिर से कर सकता हूँ। और लेकिन मेरा मन बहुत करता है कि कहीं जाएं और देर तक बैठे रहें, लोगों से ट्रेन में चलते रहें और मैं लोगों की कहानियाँ सुनूं और उनकी कहानियाँ लिख दूं और उनको पता ना चले कि मेरे बगल में कोई रवीश कुमार लेटा हुआ था <laughs> और या सफ़र कर रहा था। लोग मुझसे बहुत खुल के बात करते हैं, ये तो है, देखते ही पूरा घर का सारा सामान खोल देते हैं कि लीजिए ये देखिए। बहुत अच्छा लगता है कि कितना ट्रस्ट है लोगों का मेरे ऊपर। वो सब कुछ दिखाते हैं, अपना बैंक बैलेंस बताने लग जाएंगे, कभी कुछ बताने लग जाएंगे, फिर घर के झगड़े बताने लग जाते हैं।
बड़ा अलग तरीके का संबंध बना दर्शकों के साथ, इसलिए मुझे बड़ा, इसलिए मैंने वो वीडियो उन दर्शकों के लिए बनाया कि मैं आपकी वजह से, ये सिर्फ कहने की बात नहीं थी, कोई विनम्रता में प्रकट किया गया आभार नहीं था, ये उस प्रोसेस का सबसे बड़ा हिस्सा था कि मुझे सिर्फ और सिर्फ दर्शकों ने बनाया है और मैं ये क्रेडिट मैं किसी के साथ शेयर नहीं कर सकता, ये केवल और केवल दर्शकों का है। बाकी दूसरी सारी चीजें उसमें सहायक हैं, मुख्य भूमिका मेरे दर्शकों की है मुझे बनाने में। और ये विनम्रता की बात नहीं है, वो अगर नहीं होते तो मेरे जैसे लोगों को से छुटकारा पाना बहुत आसान हो जाता। वो हैं इसलिए मुझसे छुटकारा पाने के लिए हजारों करोड़ की डील करनी पड़ती है। <laughs>
दर्शक हैं इसलिए।
हाँ, इसलिए मुझे बनाया उन्होंने, मुझे टिका कर रखा उन्होंने।
आखिरी सवाल, अपनी जिंदगी में जो जिंदगी जी चुके आप या जो बीत चुकी, उसमें से कुछ चीज बदलने का स्कोप होता आपके पास, काल्पनिक सवाल है, तो क्या आप बदल देते?
हाँ, मैं कुछ बदलता अपनी निजी ज़िंदगी में, मैं थोड़ा काम और जीवन का बेहतर संयोजन करता, थोड़ा खाना बनाना सीखता, बच्चों को बनाकर खिलाता, आ, पत्नी के काम में आ, मैं मदद करता, आ, जो मैं नहीं कर सका, जिसकी वजह से उन पर ज़्यादा बोझ आया। आ, ये सब अच्छी बातें नहीं हैं। आ, ये आ, इस तरह का बहीखाता किसी की ज़िंदगी में नहीं होना चाहिए। आ, पर अब मैं उसकी भरपाई करने की कोशिश करूंगा। मुझे लगता है कि अभी भी मेरे पास वक्त है, हालांकि बहुत बड़ा वक्त जा चुका है, पर अगर हम कर पाएँ तो मुझे बहुत संतोष होगा। और अगर मैं यही अपने अतीत की ज़िंदगी में थोड़ा बदलना चाहता हूँ कि काश मैं, मेरे पास कुछ वक्त है, मैं फैमिली के साथ बैठा हुआ हूँ, मैं कुछ खा रहा हूँ, उनको बनाकर खिला रहा हूँ, जिससे आप लोगों को बनाते देखता हूँ तो मुझे बहुत रश्क होता है कि, कि काश मुझे ये आता। लेकिन जब तक मैं ये सब सीखता तब तक मेरी भूमिका कहीं और लिख दी गई थी और मैं वो निभाने चला गया। तो मैं वो लौट कर फिर वो जीना चाहता हूँ अगर मुझे मौका मिला तो। इसलिए मैं पेंशन की बात कर रहा था। <laughs>
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया रवीश, बहुत अच्छा लगा, बहुत लंबी बात की हमने आ, और मैंने कोशिश की कि अलग अलग पहलुओं पर भी बात करें।
Thank you, बहुत अच्छा लगा आपसे बात कर। जी जी, बहुत अच्छा है।
बहुत सारे व्यक्तिगत सवालों से रवीश बचते हैं और मैं इसकी रिस्पेक्ट भी करता हूँ, लेकिन फ़िलहाल बिना किसी क्लोजिंग रिमार्क के दर्शकों पर छोड़ता हूँ। आप देखिए, समझिए उस शख्स को जिसको आप बीस सालों से सराहते और प्यार करते रहे। और इन्होंने तो नहीं कहा, इनकी मोडेस्टी है, लेकिन मैं आज फिर कह रहा हूँ जो मैंने पहले कहा कि इस वीडियो को देखते वक्त रवीश कुमार ऑफिशियल के नाम से जो इनका यूट्यूब है उसको सब्सक्राइब कीजिए। पेज आपने Facebook का नया बनाया रवीश,
नहीं, वही है, रवीश का पेज है।
पहले से पेज है रवीश का पेज, रवीश का पेज इनका Facebook पेज है, उसको फॉलो करें, लाइक करें।
हाँ, रवीश का।
और अब चूंकि एनडीटीवी में नहीं है, प्राइम टाइम का डेड एंड है, तो यहाँ से एक नए रवीश को शायद हम देख पाएंगे। अभी तो हमने दो, दो संदेश देखा है, तो देख ही पाएंगे, तो अभी बहुत वक्त है।
<laughs>
फिलहाल आप सबको नमस्कार,
आप भी इस इंटरव्यू को देखिए और अपनी प्रतिक्रियाएं अजीत जी के, अ, यूट्यूब चैनल पर ज़रूर लिखिए। आप देख भी रहे हैं, अ, बहुत अच्छा है कि ये एक वक्त है कि आप सब आगे आएँ और जिस तरह से, अ, पैसा, ताकत सब कुछ न्यूज़ चैनलों के साथ खड़ा हुआ है और वो एक हथियार बना है आपकी आवाज़ को दबाने का, आप उसके विरोध में खड़े हों। बहुत आसान तरीका है, गोदी मीडिया देखना छोड़ दीजिए, यूट्यूब चैनल देखिए।
शुक्रिया, नमस्कार।